दोस्तों, hindiaudiobookknowledge में आपका स्वागत है। तो बात करते हैं पुस्तक mindset, इस पुस्तक के छठे अध्याय। अगर इससे पहले के पांच अध्याय आपने नहीं सुने तो भी सुन लें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अध्याय छठा, संबंध, प्रेम या इसके अभाव में मानसिकताएं। सच्चे प्रेम का रास्ता कभी सुचारू क्यों नहीं चलता? देखिए, सच्चे प्रेम तक पहुंचने का रास्ता भी सुचारू नहीं होता है। यह रास्ता भी अक्सर निराशाओं और दिल टूटने से भरा होता है। कुछ लोग इन अनुभवों के जख्म लेकर घूमते हैं जो भविष्य में उन्हें संतुष्टिदायक संबंध बनाने से रोक देते हैं। बाकी अपने जख्मों को भर लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। इन्हें कौन सी चीज़ अलग करती है? यह पता लगाने के लिए हमने सौ से अधिक लोगों को नियुक्त किया और उनसे कहा कि वे हमें एक भयंकर अस्वीकृति के बारे में बताएं जब उनके प्रेम को अस्वीकार किया गया था। जब मैं पहले पहल न्यूयॉर्क पहुंची तो मैं निहायत अकेली थी। मैं किसी को भी नहीं जानती थी और पूरी तरह महसूस करती थी जैसे मुझे वहां नहीं होना चाहिए था। एक साल के दुख भरे जीवन के बाद मैं जैक से मिली। यह कहानी न्यूनोकित होगी कि हमारी पटरी तुरंत बैठ गई। हमें तो ऐसा महसूस हो रहा था मानो हम एक दूसरे को सदियों से जानते हैं। जल्दी ही हम इकट्ठे रहने लगे और हर चीज साथ-साथ करने लगे। मैं सोचने लगी कि पूरी जिंदगी उसी के साथ गुजारूंगी और उसने कहा कि वह भी यही सोचता है। दो सचमुच सुखद वर्ष बीत गए। फिर एक दिन जब मैं घर लौटी तो मुझे एक कागज मिला। इसमें उसने लिखा था कि वह छोड़ना चाहता है, मैं उसे ढूंढने की कोशिश ना करूं। उसने इस पर प्यार भी नहीं लिखा। मुझे दोबारा उसकी कोई खोज खबर नहीं मिली। कई बार तो जब फोन की घंटी बजती है तो मैं अभी भी सोचती हूँ कि शायद उसी का फोन आया होगा। हमने यह कहानी अलग-अलग रूपों में बार-बार सुनी। दोनों मानसिकताओं के लोगों ने इस तरह की कहानियां बताईं। लगभग हर व्यक्ति किसी न किसी समय प्रेम में था और आहत हुआ था। जो अंतर था और जो नाटकीय अंतर था वह यह था कि वे इससे कैसे उबरे।
इससे कैसे बाहर आए? जब उन्होंने उनकी कहानियाँ बताई तो हमने उनसे आगे के प्रश्न पूछे। इसका आपके लिए क्या मतलब था? आपने इसे कैसे संभाला? आप किसकी आशा कर रहे थे? जब लोगों में निश्चित मानसिकता होती थी तो वे ऐसा महसूस करते थे कि इस अस्वीकृति से उनका मूल्यांकन हुआ है और उन पर ठप्पा लग गया है। अस्थाई, स्थायी ठप्पा स्थायी ठप्पा। यह तो वैसा ही था मानो एक फैसला सुना दिया गया था और उनके माथे पर दाग दिया गया था, प्रेम ना करने लायक। और उन्होंने गुस्से भरी प्रतिक्रिया दी। क्योंकि निश्चित मानसिकता जख्मों को भरने का कोई नुस्खा नहीं देती है, इसीलिए वे बस यह उम्मीद कर सकते हैं कि वे उस व्यक्ति को चोट पहुंचाएँ जिसने उन्हें चोट पहुंचाई है। ऊपर बताई गई कहानी की लीडिया ने हमें बताया कि उसके मन में कटुता की स्थायी और प्रबल भावनाएँ थीं। अगर मौका मिला तो मैं उससे बदला लूँगी और उसे किसी तरह से चोट पहुंचाऊँगी। वह इसका हकदार है। वास्तव में निश्चित मानसिकता वाले लोगों के लिए उनका सबसे मुख्य लक्ष्य स्पष्ट था, प्रतिशोध। जैसा एक व्यक्ति ने कहा, जब वह गई तो अपने साथ मेरी महत्व छीन ले गई। एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरता जब मैं यह ना सोचता हूँ कि उससे हिसाब चुकता कैसे करूँ। अध्ययन के दौरान मैंने अपने निश्चित मानसिकता वाले मित्रों में से एक से उसके तलाक के बारे में पूछा। मैं उसका जवाब कहीं न, मैं उसका जवाब कभी नहीं भूल पाऊँगी। अगर मुझे अगर मुझे खुश रहने और उसे दुखी रखने के बीच चुनना हो तो मैं निश्चित रूप से उसे दुखी रखना चाहूँगी। वह व्यक्ति निश्चित मानसिकता वाला ही होगा जिसने यह वाक्य बनाया है, प्रतिशोध मीठा होता है। विचार यह है कि प्रतिशोध के साथ आप ईंट का जवाब पत्थर से दे देते हैं, क्योंकि विकासवादी मानसिकता वाले लोगों की इसमें ज़्यादा रुचि नहीं होती। उन्होंने जो कहानियाँ बताई वे भी इतनी ही दर्दनाक थीं, लेकिन उनकी प्रतिक्रियाएँ एकदम भिन्न थी। उनके लिए यह समझने, माफ़ करने और आगे बढ़ने के बारे में था। हालाँकि जो हुआ था उससे वे प्राय बुरी तरह आहत हुए थे, लेकिन वे इससे सीखना चाहते थे। उस संबंध और इसके खत्म होने के तरीके ने दरअसल मुझे संवाद का महत्व सिखाया। मैं सोचता था कि प्रेम सबको जीत लेता है, लेकिन अब मैं जान गया हूँ कि इसे बहुत सी मदद की ज़रूरत होती है।
इसी व्यक्ति ने आगे कहा, मैंने इस बारे में भी थोड़ा सीखा कि मेरे लिए सही कौन है। मुझे लगता है कि हर संबंध आपको इस बारे में ज़्यादा सिखाता है कि आपके लिए कौन सही है। एक फ्रांसीसी अभिव्यक्ति है जिसका मतलब है कि सबको समझना, सबको क्षमा करना है। जाहिर है इसकी भी अति संभव है, लेकिन शुरुआत करने के लिए यह एक अच्छी जगह है। विकास की मानसिकता वाले लोगों के लिए नंबर वन लक्ष्य क्षमा था, जैसा एक महिला ने कहा। मैं कोई संत नहीं हूँ, लेकिन मैं जानती थी कि अपनी खुद की मानसिक शांति के लिए मुझे क्षमा करना और भूलना था। उसने मुझे चोट पहुंचाई थी, लेकिन मेरे सामने पूरा जीवन पड़ा था जो मेरा इंतजार कर रहा था और अतीत में जीते जीते मैं बहुत दुर्भाग्यशाली बन जाती। एक दिन मैंने बस यह कहा कि उसे भी शुभकामना और मुझे भी शुभकामना। उनकी विकासवादी मानसिकता की वजह से उन्हें ऐसा महसूस नहीं हुआ जैसे उन पर स्थायी ठप्पा लगा हो। इसकी वजह से उन्होंने अपने और संबंधों के बारे में कुछ उपयोगी चीज़ सीखने की कोशिश की, कोई ऐसी चीज़ जिसका इस्तेमाल करने से उन्हें भविष्य में बेहतर अनुभव मिल सकें। और वे जानते थे कि आगे बढ़कर उस समय आगे बढ़कर उस भविष्य को अंगीकार कैसे करना है। मेरी कजिन कैथी विकासवादी मानसिकता का मूर्त रूप है। कई साल पहले उसके साथ यह हुआ कि विवाह के तेईस साल बाद उसका पति उसे छोड़कर चला गया। करेला और नीम चढ़ा। उसके साथ दुर्घटना भी हो गई जिसमें उसका पैर जख्मी हो गया। एक शनिवार की रात को वह घर पर अकेली बैठी थी। तब उसने खुद से कहा, मेरा बेड़ा गर्क हो अगर मैं यहाँ बैठकर अपनी हालत पर अफसोस करती रहूँ। शायद यह वाक्य विकासवादी मानसिकता वालों का मंत्र होना चाहिए। वह डांस में गई, जख्मी पैर के बावजूद, और वहाँ उसे उसका भावी पति मिल गया। कॉन्टोज परिवार ने सारी तैयारियाँ कर ली थी। अपने शानदार शादी के जोड़े में निकोल कॉन्टोज रोल्स रॉयस में बैठकर चर्च में आई। आर्च बिशप विवाह की रस्म कराने के लिए अंदर इंतजार कर रहे थे और दुनिया भर से सैकड़ों मित्र और रिश्तेदार आए हुए थे। हर चीज आदर्श थी जब तक कि बेस्ट मैन ने निकोल को दुखद खबर नहीं सुनाई। दूल्हा नहीं आ रहा था। क्या आप सदमे और दर्द की कल्पना कर सकते हैं? सैकड़ों अतिथियों के बारे में सोचकर परिवार ने रिसेप्शन और डिनर को यथावत रखने का निर्णय लिया। फिर निकोल के पास आकर उन्होंने पूछा कि वह क्या करना चाहती है।
बड़ी हिम्मत का परिचय देते हुए उसने एक छोटी काली ड्रेस पहनी, पार्टी में गई और आई विल सर्वाइव पर अकेले डांस किया। यह वह डांस नहीं था जो करने की वह उम्मीद कर रही थी, लेकिन यह वह डांस था जिसने उसे अगले दिन राष्ट्रीय प्रेस में साहसिकता का प्रतीक बना दिया। निकोल उस फुटबॉल खिलाड़ी की तरह थी जो गलत दिशा में दौड़ गई थी। यह एक ऐसी घटना थी जो उसे निर्धारित करके कमतर कर सकती थी। इसके बजाय यह ऐसी घटना बन गई जिसने उसे ज़्यादा बड़ा बना दिया। यह रोचक है। निकोल ने बार बार अपनी शादी में छल किए जाने के दर्द और सदमे के बारे में बोला, लेकिन उसने कभी अपमानित शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। अगर उसने खुद का मूल्यांकन किया होता, खुद को दोषपूर्ण और अयोग्य अपमानित महसूस किया होता तो वह दौड़कर छिप जाती। इसके बजाय उसके स्पष्ट दर्द ने उसे अपने मित्रों तथा रिश्तेदारों के प्रेम से घिरे रहने तथा उपचार की प्रक्रिया शुरू करने में सक्षम बनाया। वैसे दूल्हे का क्या हुआ? वैसे दूल्हे का क्या हुआ? बाद में पता चला कि वह विमान में बैठकर ताहिती की ओर अकेले ही हनीमून मनाने चला गया था। निकोल का क्या हुआ? दो साल बाद उसी शादी के जोड़े में और उसी चर्च में उसकी शादी एक बेहतरीन इंसान से हुई। क्या उसे डर लगा था? नहीं, वह कहती है, मैं जानती थी कि वह वहाँ आने वाला है। जब आप सोचते हैं कि अस्वीकृति निश्चित मानसिकता वाले लोगों को किस तरह आहत करती है और उत्तेजित करती है तो यह जानकर आपको कोई हैरानी नहीं होगी कि निश्चित मानसिकता वाले बच्चे तानों और दबंगता पर हिंसक प्रतिशोध के विचारों से प्रतिक्रिया करते हैं। मैं इस बारे में बाद में बात करूँगी। संबंध भिन्न होते हैं। नैसर्गिक प्रतिभाशाली लोगों के अपने अध्ययन में बेंजामिन ब्लूम ने कंसर्ट पियानो वादकों, मूर्तिकारों, ओलंपिक तैराकों, टेनिस खिलाड़ियों, गणितज्ञों और शोध न्यूरोलॉजिस्ट को शामिल किया, लेकिन उन लोगों को नहीं किया जो पारस्परिक संबंधों में प्रतिभाशाली थे। यह उनकी योजना का हिस्सा था। आखिर इतने सारे पेशे हैं जिनमें पारस्परिक योग्यताएँ मुख्य भूमिका निभाती हैं।
शिक्षक, मनोवैज्ञानिक, प्रशासक, राजदूत आदि। लेकिन ब्लूम चाहे जितनी कड़ी कोशिश कर लें, वे सामाजिक योग्यता को मापने का कोई सर्वमान्य तरीका नहीं खोज पाए। कई बार तो हमें यह भी पक्का नहीं होता कि यह एक योग्यता है। जब हम असाधारण पारस्परिक योग्यताओं वाले लोगों को देखते हैं तो हम दरअसल उन्हें प्रतिभाशाली नहीं मानते हैं, हम उन्हें आकर्षक या मोहक मानते हैं। जब हम कोई बेहतरीन वैवाहिक संबंध देखते हैं तो हम यह नहीं कहते कि इन लोगों ने ज़बरदस्त संबंध बनाया है। हम कहते हैं कि वे अच्छे लोग हैं या उनमें केमिस्ट्री है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि समाज के रूप में हम संबंधों की योग्यताओं को नहीं समझ पाते हैं, लेकिन लोगों के संबंधों में हर चीज़ दांव पर होती है। शायद इसीलिए डेनियल गोलमैन की इमोशनल इंटेलिजेंस इतनी लोकप्रिय हुई। इसने कहा, सामाजिक भावनात्मक योग्यताएँ होती हैं और मैं आपको बता सकता हूँ कि वे क्या हैं। मानसिकताएँ एक और आयाम जोड़ देती हैं। वे इस बारे में और भी ज़्यादा समझने में हमारी मदद करती हैं कि लोग अक्सर उन योग्यताओं को क्यों नहीं सीखते हैं जिनकी उन्हें ज़रूरत है, या उन योग्यताओं का इस्तेमाल क्यों नहीं करते जो उनके पास है। लोग खुद को नए संबंधों में इतनी आशापूर्वक क्यों फेंक देते हैं, वह भी अपना अवमूल्यन करने के लिए। प्रेम अक्सर एक युद्ध भूमि में क्यों बदल जाता है, जहाँ भीषण संहार होता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, वे यह समझने में हमारी मदद करते हैं कि कुछ लोग स्थायी और संतुष्टिदायक संबंध बनाने में सक्षम क्यों होते हैं। प्रेम करने की मानसिकताएँ। अब तक निश्चित मानसिकता होने का मतलब यह था कि आप यह विश्वास करते हैं कि आपके व्यक्तिगत गुण निश्चित हैं, लेकिन संबंधों में दो और चीज़ें तस्वीर में दाखिल होती हैं, आपका साझेदार और संबंध स्वयं। अब आपके पास तीन चीज़ों के बारे में निश्चित मानसिकता हो सकती है। आप यह विश्वास कर सकते हैं कि आपके गुण निश्चित हैं, आपके साझेदार के गुण निश्चित हैं और संबंध के गुण निश्चित हैं कि या तो यह निहित रूप से अच्छा है या बुरा, सफल होने वाला है या नहीं होने वाला। अब ये सारी चीज़ें मूल्यांकन के लिए आ जाती हैं। विकासवादी मानसिकता कहती है कि ये सारी चीज़ें विकसित की जा सकती हैं, सभी आप, आपका साझेदार और संबंध विकास और परिवर्तन में सक्षम होते हैं। निश्चित मानसिकता में आदर्श तुरंत, परिपूर्ण और स्थायी सामंजस्य हैं, जैसे यह तो होना ही था, जैसे सूर्यास्त का होना, जैसे और फिर वे हमेशा खुशी खुशी रहें।
कई लोग यह महसूस करना चाहते हैं कि उनका संबंध खास है, कोई संयोग से होने वाली घटना नहीं है। यह ठीक नजर आता है, तो फिर निश्चित मानसिकता के साथ समस्या क्या है? दो समस्याएं हैं। पहला, यदि आपको इस पर मेहनत करनी पड़े तो यह तकदीर में नहीं लिखा था। एक समस्या यह है कि निश्चित मानसिकता वाले लोग उम्मीद करते हैं कि हर अच्छी चीज़ अपने आप हो जाए। ऐसा नहीं है कि साझेदारों को आपसी समस्याएं सुलझाने या योग्यताएं सीखने के लिए एक दूसरे की मदद करनी पड़े। इसके बजाय ऐसा होना चाहिए कि उनके प्रेम के जरिए यह जादू से अपने आप हो जाए, उस तरह से जिस तरह यह स्लीपिंग ब्यूटी के साथ हुआ था, जिसकी बेहोशी का इलाज उसके राजकुमार के चुंबन से हो गया था, या सिंड्रेला के साथ, जिसके दुखद जीवन का कायाकल्प उसके राजकुमार ने अचानक कर दिया था। चार्लिन की सहेलियों ने उन्हें मैक्स के बारे में बताया, जो शहर में आने वाला नया संगीतकार था। वह सिम्फनी आर्केस्ट्रा के साथ सेलो बजाने आया था। अगली रात चार्लिन और उनकी सहेलियां ऑर्केस्ट्रा के प्रदर्शन को देखने गईं और जब वे बाद में मंच के पीछे गईं तो मैक्स ने चार्लिन का हाथ थामा और कहा, अगली बार चलो इसे ज़्यादा लंबा बनाते हैं। इस प्रबल रोमांटिक माहौल पर वह मुग्ध हो गई। वह उसके मोहक अंदाज और असाधारण मुखड़े पर लट्टू हो गया। जब वे बाहर मिले तो प्रबलता और बढ़ गई। वे एक दूसरे को गहराई से समझते नजर आते थे। उन दोनों को ही एक जैसी चीज़ों में आनंद आता था। भोजन, लोगों का विश्लेषण करना, यात्रा। वे दोनों ही सोचते थे, तुम मेरी ज़िंदगी में पहले क्यों नहीं आए? समय के साथ मैक्स मूडी हो गया। दरअसल वह ऐसा ही था, या तो बस पहले पहल दिखता नहीं था। जब वह बुरे मूड में होता था तो वह सिर्फ इतना चाहता था कि उसे अकेला छोड़ दिया जाए। चार्लिन इस बारे में जानना चाहती थी कि उसे कौन सी चीज़ परेशान कर रही है, लेकिन इससे मैक्स चिढ़ जाता था। वह इस बात पर जोर देता था और ज़्यादा प्रबलता से देता रहता था, बस मुझे अकेला छोड़ दो। लेकिन चार्लिन को लगता था कि मैक्स ने अपने दरवाजे के फाटक बंद करके उसे बाहर छोड़ दिया है। इसके अलावा उसका मूड हमेशा सुविधाजनक समय पर नहीं बिगड़ता था। कई बार तो यह तब खराब हो जाता था जब दोनों का बाहर जाना तय होता था। कई बार उन्होंने अकेले एक खास डिनर की योजना बनाई थी।
या तो वह इसे नहीं करना चाहता था या फिर चार्लिन को पूरी शाम उसकी रूखी खामोशी झेलनी पड़ती थी। अगर वह हल्की फुल्की बातचीत करने की कोशिश करती थी तो वह चार्लिन से अपनी निराशा व्यक्त करता था। मैं सोचता था कि तुम मुझे समझती हो। वे दोनों एक दूसरे की बहुत परवाह करते थे। यह देखकर मित्रों ने उन्हें इस समस्या पर काम करने की सलाह दी, लेकिन दोनों को ही भारी दुख के साथ यह एहसास हुआ कि अगर संबंध सही होता तो उन्हें इसे कारगर बनाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती। अगर यह सही संबंध होता तो वे बस एक दूसरे की आवश्यकताओं को समझने और उनका सम्मान करने में सक्षम होते। इसीलिए वे दूर होने लगे और अंततः उनका संबंध टूट गया। विकासवादी मानसिकता में भी रोमांच का शुरुआती ज्वालामुखी हो सकता है, लेकिन इस मानसिकता वाले लोग जादू की उम्मीद नहीं करते। वे यह यकीन करते हैं कि एक अच्छा और स्थायी संबंध मेहनत से बनता है और अवश्यंभावी मतभेदों पर काम करने से बनता है। लेकिन निश्चित मानसिकता वाले लोग इस बात से इत्तेफाक नहीं रखते। वह निश्चित मानसिकता वाला विचार याद है कि अगर आप में योग्यता है तो आपको कड़ी मेहनत करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। यही विश्वास संबंधों पर भी लागू होता है। अगर आप एक दूसरे के सामंजस्य में हैं तो हर चीज स्वाभाविक रूप से होनी चाहिए। हर संबंध विशेषज्ञ इससे असहमत है। मशहूर मनोविश्लेषक आरोन बेक कहते हैं कि किसी संबंध के लिए सबसे विनाशकारी विश्वासों में से एक यह है, अगर आपको इस पर मेहनत करने की ज़रूरत है तो हमारे संबंध में कोई चीज़ गंभीर रूप से गलत है। अग्रणी संबंध शोधकर्ता जॉन गॉटमैन कहते हैं, हर विवाह सही मार्ग पर बने रहने के लिए प्रयास की मांग करता है। जो शक्तियां आपको एक साथ बनाए रखती हैं, उनमें और उन शक्तियों के बीच एक सतत तनाव रहता है जो आपको एक दूसरे से दूर खींच सकती हैं। व्यक्तिगत उपलब्धि की तरह ही यह विश्वास कि सफलता में प्रयास की जरूरत नहीं होनी चाहिए, लोगों को उसी चीज से वंचित कर देता कर देता है जिसकी जरूरत उन्हें अपने संबंध को कामयाब बनाने के लिए होती है। शायद इसीलिए इतने सारे संबंध बासी हो जाते हैं, क्योंकि लोगों को यह यकीन होता है कि प्रेम में होने का मतलब है कि कोई भी प्रयास करने की जरूरत ना हो। मस्तिष्क पठन। कम प्रयास वाले विश्वास का हिस्सा यह विचार है कि दंपतियों को एक दूसरे के दिल की बात समझने में सक्षम होना चाहिए। हम हम एक जैसे हैं। मेरे साझेदार को यह पता होना चाहिए कि मैं क्या सोचता हूँ, महसूस करता हूँ और मुझे किस चीज़ की ज़रूरत है और मुझे पता होना चाहिए कि मेरा साझेदार क्या सोचता है, महसूस करता है और उसे किस चीज़ की ज़रूरत है। लेकिन यह असंभव है। संवाद करने के बजाय दिल के इरादों को पढ़ने की कोशिश हमेशा नाकाम हो जाती है। मशहूर पारिवारिक मनोवैज्ञानिक इलेन सेवेज टॉम और लूसी का वर्णन करती हैं। तीन महीने इकट्ठे रहने के बाद टॉम ने लूसी को बताया कि उनके संबंध में असंतुलन था। लूसी ने उसके मन को पढ़कर इसका यह मतलब निकाला कि वह इस संबंध में उससे कम रुचि रखता है। उसे हताशा महसूस हुई। क्या उसे टॉम के संबंध तोड़ने से पहले खुद संबंध तोड़ लेना चाहिए? बहरहाल, एक चिकित्सा सत्र के बाद लूसी में टॉम की बात का असली मतलब पता लगाने की हिम्मत आई। बाद में पता चला कि टॉम ने एक संगीत शब्दावली का इस्तेमाल करके यह इच्छा जताई थी कि वे अपने संबंध को पूरी तरह से ताल में लाएँ और अगले स्तर तक पहुंचाएँ। मैं भी इसी जाल में गिरते गिरते बची हूँ। मेरे पति और मैं कुछ महीने पहले ही मिले थे और हर चीज़ बेहतरीन नज़र आ रही थी। फिर एक शाम जब हम इकट्ठे बैठे थे तो उन्होंने मुझसे कहा, मुझे ज़्यादा जगह चाहिए। हर चीज़ सूनी हो गई। मैं जो सुन रही थी उस पर यकीन नहीं कर पाई। क्या मैं इस संबंध को लेकर पूरी तरह से गलत थी? आखिरकार मैंने साहस बटोरा। मैंने पूछा, आपका क्या मतलब है? उन्होंने कहा, मुझे यह ज़रूरत है कि आप थोड़ा सा खिसक जाएँ ताकि मुझे बैठने की ज़्यादा जगह मिल सके। मुझे खुशी थी कि मैंने पूछ लिया। हर चीज़ पर सहमत होना। मन की बात पढ़ने में विश्वास करना अजीब होता है, लेकिन इसमें समझदारी नज़र आती है। जब आपको एहसास होता है कि निश्चित मानसिकता वाले कई लोग यह यकीन करते हैं कि दंपति के सभी विचार एक दूसरे जैसे होने चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको संवाद की ज़रूरत ही नहीं है। आप यह मानकर चल सकते हैं कि आपका साझेदार भी चीज़ों को उसी तरह देखता है जिस तरह आप देखते हैं। रेमंड नी और उनके सहकर्मी दंपतियों को बुलाते थे और उनके संबंध के बारे में उनके विचारों पर बातचीत करते थे। वे और उनका साझेदार उनके संबंध को कैसे देखता था, यह संदर्भ में छुटपुट असंगतियों के बारे में बात करने के बाद निश्चित मानसिकता वाले लोग जोखिम में और शत्रुतापूर्ण महसूस करते थे। एक छोटी सी असंगति भी उनके इस विश्वास को जोखिम में डाल देती थी कि उनके सभी विचार एक जैसे हैं।
यह असंभव है कि दोनों की सारी मान्यताएँ और अपेक्षाएँ एक जैसी हों। एक यह मान सकता है कि पत्नी काम करना छोड़ देगी और घर संभालेगी। दूसरा यह मान सकता है कि वह भी बराबरी की आमदनी कमाएगी। एक यह मानकर चल सकता है कि उनका घर उपनगर में होगा। दूसरा यह सोच सकता है कि वे छोटे अपार्टमेंट में प्रेम नीड बनाएँगे। माइकल और रॉबिन ने अपने कॉलेज की पढ़ाई उसी समय पूरी की थी और उनकी शादी होने वाली थी। वह छोटे अपार्टमेंट के प्रेम नीड वाला व्यक्ति था। उसकी कल्पना थी कि शादी के बाद वे मिलकर ग्रीनविच विलेज के मस्ती भरे जीवन का आनंद लेंगे। इसीलिए जब उसने आदर्श अपार्टमेंट खोजा तो उसे लगा कि रॉबिन खुश हो जाएगी। लेकिन रॉबिन यह अपार्टमेंट देखकर बौखला गई। वह अपनी सारी ज़िंदगी छोटे अपार्टमेंटों में रहती आई थी और यहाँ यह एक बार फिर हो रहा था। विवाहित लोगों को अच्छे घरों में रहना चाहिए, जिनके बाहर नई नई कारें पार्क हों। दोनों को ही एहसास हुआ कि उन्हें छला गया है और इसके बाद स्थिति बिगड़ती चली गई। दंपति गलती से यह यकीन कर सकते हैं कि वे हर व्यक्ति के अधिकारों और कर्तव्यों पर एकमत हैं। पति के रूप में मेरा यह अधिकार है कि खाली स्थान भरें। पति के रूप में मेरा यह अधिकार है कि खाली स्थान भरें और मेरी पत्नी का यह कर्तव्य है कि वह रिक्त स्थान। पत्नी के रूप में मेरा यह अधिकार है कि डैश और मेरे पति का यह कर्तव्य है कि डैश। बहुत कम चीज़ें जीवन साथी को इससे ज़्यादा गुस्सा दिला सकती हैं जितना कि उनके अधिकारों का हनन, और बहुत कम चीज़ें किसी जीवन साथी को इससे ज़्यादा गुस्सा दिला सकती हैं कि दूसरा किसी ऐसी चीज़ का अधिकारी महसूस करे जो आप नहीं सोचते कि उनके पास आ रही है। जॉन गॉटमैन कहते हैं, मैंने नवविवाहित पुरुषों से बातचीत की है जिन्होंने मुझे गर्व से बताया, मैं बर्तन नहीं धोऊँगा चाहे जो हो जाए, यह महिला का काम है। दो साल बाद वही आदमी मुझसे पूछता है कि मेरी पत्नी और मेरे बीच अब सेक्स क्यों नहीं होता। देखिए, हो सकता है कि दंपति पारंपरिक भूमिकाएँ निभाने पर सहमत हो जाएँ, यह उन पर निर्भर करता है, लेकिन यह इस मान्यता से भिन्न है कि यह उनका स्वतः अधिकार है।
जब जेनेट वित्तीय विश्लेषक और फिल रियल एस्टेट एजेंट मिले तो उसने एक नया अपार्टमेंट लिया और उसने अपने मित्रों को डिनर पर बुलाकर पार्टी दी। जब जेनेट ने कहा, चलो हम यह करते हैं, तो वह रोमांचित हो गया। जेनेट ने हम पर जोर दिया था चूंकि वह ज़्यादा अनुभवी कुक थी और पार्टी देती रहती थी, इसीलिए उसी ने ज़्यादातर तैयारी की और उसने यह काम खुशी खुशी किया। वह यह देखकर आनंदित थी कि फिल इस समारोह को आयोजित करके कितना खुश है। समस्या तब शुरू हुई जब मेहमान आ गए। फिल बस पार्टी में गया था। वह किसी मेहमान की तरह व्यवहार कर रहा था, जैसे जेनेट को ही इसके बाद का सारा काम भी करना था। वह आग बबूला हो गई। परिपक्वता तो यह होती कि वह उसे बातचीत के लिए एक तरफ ले जाती। इसके बजाय जेनेट ने उसे एक सबक सिखाने का निर्णय लिया। वह भी पार्टी में गई। सौभाग्य से उनके संबंध में हकदारी और प्रतिशोध की आदत नहीं पड़ी। संप्रेषण की अच्छी आदत पड़ गई। इसके बाद मुद्दों पर बातचीत की गई, मानकर नहीं चला गया। कोई प्रयास नहीं वाला संबंध बेहतरीन नहीं, बल्कि अभिशप्त संबंध होता है। सटीकता से संवाद करने के लिए मेहनत की जरूरत होती है। विरोधी आशाओं तथा विश्वासों को सामने लाने व सुलझाने के लिए मेहनत की जरूरत होती है। इसका यह मतलब नहीं है कि और वे हमेशा खुशी खुशी रहें, जैसी कोई चीज़ नहीं होती, लेकिन यह इस तरह ज़्यादा है। उन्होंने इसके बाद इस पर खुशी खुशी मेहनत की। दूसरा है, समस्याएं चारित्रिक दोष उजागर करती हैं। निश्चित मानसिकता के साथ दूसरी बड़ी समस्या यह विश्वास है कि समस्याएं गहरे दोषों के संकेत हैं, लेकिन जिस तरह विपत्ति के बिना कोई महान उपलब्धि नहीं मिलती है, उसी तरह रास्ते के संघर्षों और समस्याओं के बिना बेहतरीन संबंध भी नहीं बनते हैं। जब निश्चित मानसिकता वाले लोग अपने संघर्षों के बारे में बात करते हैं तो वे दोषारोपण करते हैं। कई बार वे खुद को दोष देते हैं, लेकिन प्राय वे अपने साझेदार को दोष देते हैं और वे किसी गुण को दोष देते हैं, चारित्रिक दोष। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती। जब लोग समस्या के लिए अपने साझेदार के व्यक्तित्व को दोष देते हैं तो वे उनके प्रति क्रोध और हिकारत महसूस करते हैं और यह आगे बढ़ता जाता है। चूंकि समस्या निश्चित गुणों की वजह से उत्पन्न होती है, इसीलिए इसे नहीं सुलझाया जा सकता। इसीलिए एक बार जब निश्चित मानसिकता वाले लोग अपने साझेदार में दोष देख लेते हैं तो वे उनके प्रति तिरस्कारपूर्ण हो जाते हैं और पूरे संबंध से असंतुष्ट हो जाते हैं।
दूसरी तरफ विकासवादी मानसिकता वाले लोग अपने साझेदार की अपूर्णताओं को देखने के बाद भी अपने संबंध को अच्छा मान सकते हैं। कई बार निश्चित मानसिकता वाले लोग साझेदार या संबंध की समस्याओं के प्रति आंख मूंद लेते हैं ताकि उन्हें उस मार्ग पर जाना ही ना पड़े। हर व्यक्ति को यह लग रहा था कि युवोन का कहीं चक्कर चल रहा था। उसे रहस्यमय फोन आ रहे थे। वह बच्चों को लेने जाने में अक्सर देर कर देती थी। सहेलियों के साथ रात को बाहर रहने की दर दोगुनी हो गई थी। उसका ध्यान अक्सर कहीं और रहता था। उसके पति चार्ली ने कहा कि वह बस एक दौर से गुजर रही थी। उसने इस बात पर जोर दिया, सभी महिलाएं इस तरह के दौर से गुजरती हैं। इसका यह मतलब नहीं है कि उसका किसी दूसरी जगह चक्कर चल रहा है। चार्ली के सबसे अच्छे मित्र ने उससे आग्रह किया कि वह इस तरफ ध्यान दे, लेकिन चार्ली ने महसूस किया कि अगर उसने सच्चाई का सामना किया और यह नकारात्मक हुआ तो उसका संसार ढह जाएगा। निश्चित मानसिकता में उसे इस विचार का सामना करना होगा कि या तो पहला, जिस महिला से वह प्रेम करता था वह बुरी है, दूसरा, वह खुद बुरा है और उसने अपनी पत्नी को दूर कर दिया, या फिर तीसरा, उनका संबंध बुरा है जिसमें सुधार नहीं किया जा सकता। वह इनमें से किसी को भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। यह उसके दिमाग में आया ही नहीं कि ये समस्याएं सुलझाई जा सकती थीं, कि वह उसे एक संदेश भेज रही थी जिसे पहुंचाने के लिए वह बेताब थी। मुझे नज़रअंदाज मत करो, मुझ पर ज़्यादा ध्यान दो। विकासवादी मानसिकता का यह मतलब नहीं है कि वह आवश्यक रूप से अपनी पत्नी का सामना करेगा, लेकिन वह इसका स्थिति का सामना करेगा। वह इस बारे में सोचेगा कि क्या गलत है। शायद वह परामर्शदाता के साथ समस्या की तहकीकात करेगा। आगे क्या करना है इस बारे में एक जानकार निर्णय लेगा। यदि सुलझाने के लिए समस्याएं हैं तो कम से कम एक मौका तो होगा। हर व्यक्ति पराजित है। पिनेलोपी की सहेलियां घर बैठकर शिकायत कर रही थीं कि कोई अच्छे पुरुष नहीं हैं। पिनेलोपी बाहर जाके उन्हें खोज लेती थी। हर बार वह एक बेहतर इंसान को खोज लेती थी और उसके प्यार में बौरा जाती थी। वही है, वह अपनी सहेलियों को बताती थी। जब वह विवाह की पत्रिकाएं पढ़ने लगती थी और स्थानीय अखबार के लिए घोषणा लिखने को लगभग तैयार रहती थी, वे उस पर यकीन कर लेती थीं, क्योंकि वह हमेशा एक ऐसे इंसान के साथ रहती थी जिसके पास काफ़ी कुछ होता था।
लेकिन फिर भी कोई चीज़ हो जाती थी। यह उनमें से एक के लिए तब खत्म हो गया जब उसने पीनेलोपी को जन्मदिन पर भद्दा उपहार दिया। दूसरे ने अपने भोजन पर केचप डाला और कई बार तो सफ़ेद जूते पहने। एक और एक और में इलेक्ट्रॉनिक की बुरी आदतें थी। सेल फोन की उसकी आदतें बुरी थीं और वह बहुत ज़्यादा टीवी देखता था। और यह सिर्फ एक आंशिक सूची है। गुण निश्चित होते हैं, यह मानकर पिनेलोपी निर्णय ले लेती थी कि वह इन दोषों के साथ नहीं जी सकती। लेकिन उनमें से ज़्यादातर चरित्र की गहरी या गंभीर समस्याएं नहीं थीं। ये तो ऐसी छुटपुट समस्याएं थीं जो थोड़े संवाद से सुलझ सकती थीं। मेरे पति और मैं लगभग एक साल तक इकट्ठे रहे और जब मेरा जन्मदिन करीब आया तो मैंने एक स्पष्ट संदेश भेजा, मैं लुटेरी नहीं हूँ, लेकिन मैं एक अच्छा उपहार पसंद करती हूँ। उन्होंने कहा, क्या विचार मायने नहीं रखता है? मैंने जवाब दिया, लोग यह तब तक कहते हैं जब वे इस पर विचार करना नहीं चाहते हैं। साल में एक बार मैंने आगे कहा, हम में से हर एक का दिन होता है। मैं आपसे प्यार करती हूँ और मैं आपके लिए तोहफा चुनने में समय और प्रयास लगाऊंगी। मैं चाहूंगी कि आप भी मेरी खातिर यही करें। उन्होंने मुझे कभी निराश नहीं किया। पिनेलोपी यह मानकर चलती थी कि कहीं पर कोई ऐसा व्यक्ति था जो पहले से ही आदर्श हो। संबंध विशेषज्ञ डैनियल वाइल कहते हैं कि साझेदार चुनना समस्याओं का एक समूह चुनना है। कोई उम्मीदवार समस्या रहित नहीं होता। पते की बात यह है कि एक दूसरे की कमियां स्वीकार करें और वहां से शुरुआत करें। दोष चले जाते हैं। ब्रेंडा और जैक डैनियल वाइल के ग्राहक थे और वह यह कहानी बताता है। ब्रेंडा ऑफिस से घर लौटी और उसने जैक को एक लंबी विस्तृत कहानी सुनाई जिसमें कोई मुद्दे की बात स्पष्ट नहीं थी। जैक की हालत बोरियत के मारे खराब थी, लेकिन उसने विनम्र बनने के लिए इसे छुपाने की कोशिश की। बहरहाल, ब्रेंडा उसकी सच्ची भावनाएं महसूस कर सकती थी, इसीलिए ज़्यादा रोचक होने की इच्छा से वह एक और लंबी कहानी सुनाने लगी जो ऑफिस के एक प्रोजेक्ट के बारे में थी। जैक विस्फोट के लिए तैयार था। वे मानसिक रूप से गुणों को दाएं बाएं उछाल रहे थे। वाइल के अनुसार वे दोनों ही सोच रहे थे, ब्रेंडा बोरिंग है, जैक स्वार्थी है और हमारा संबंध जरा भी अच्छा नहीं है।
वास्तव में दोनों के इरादे नेक थे। ब्रेंडा सीधे यह कहने में डर रही थी कि उसने उस दिन ऑफिस में बेहतरीन काम किया। वह डींगे मारने वाली नहीं दिखना चाहती थी। इसीलिए इसके बजाय उसने अपने प्रोजेक्ट के छोटे विवरणों के बारे में बात की। जैक रूखा नहीं दिखाना चाहता था, इसीलिए ब्रेंडा से प्रश्न करने या अपना आश्चर्य व्यक्त करने के बजाय उसने अपना दिल कड़क किया और उसकी कहानी के खत्म होने का इंतजार किया। जैक को तो बस यह कहना चाहिए था, देखो प्रिय, जब तुम इतनी सारी लंबी चौड़ी बातें बताती हो तो मैं मुद्दे की बात नहीं समझ पाता और कुंठित हो जाता हूँ। तुम मुझे यह क्यों नहीं बताती कि तुम इस प्रोजेक्ट के बारे में क्यों रोमांचित हो? मैं वह सुनना सचमुच पसंद करूँगा। यह व्यक्तित्व या चरित्र की समस्याएं नहीं थी, यह तो संवाद की समस्याएं थी, लेकिन निश्चित मानसिकता में दोष तेजी से और जोर से आया। वैसे मुझे यह कहानियां सुनना पसंद है। जब मैं छोटी थी तो लेडीज होम जर्नल के हर संस्करण में एक फीचर होता था जिसका शीर्षक होता था, क्या इस विवाह को बचाया जा सकता है? आमतौर पर जवाब हाँ में होता था। मैं इन कहानियों को चाट जाती थी और उन सभी तरीकों को जानकर मन मंत्रमुग्ध होती थी जिनसे विवाह गड़बड़ हो सकता है और इस बात पर तो और भी मंत्रमुग्ध होती थी कि इसका सुधार कैसे किया जा सकता है। आरोन बैक ने टेड और करेन की कहानी बताई थी। यह निश्चित मानसिकता वाले दो लोगों की कहानी है जो एक दूसरे की नज़रों में सभी अच्छे गुणों से सभी बुरे गुणों तक कैसे पहुंचे। जब टेड और करेन मिले तो वे विपरीत ध्रुव थे जो एक दूसरे को आकर्षित कर रहे थे। करेन स्वच्छंदता और हल्केपन को संचारित करती थी। टेड एक गंभीर शख्स था जिसके कंधों पर पूरे संसार का बोझ था और वह महसूस करता था कि करेन की चिंता रहित जिंदगी से उसके जीवन का कायाकल्प हो गया है। जो भी चीज वह कहती और करती है वह मोहक होती है, उसने भावना के साथ कहा। बदले में टेड चट्टान जैसा पिता था जो करेन को कभी नहीं मिला था। वह उसी तरह का स्थिर, विश्वसनीय इंसान था जो उसे सुरक्षा का एहसास दे सकता था। लेकिन कुछ ही साल बाद टेड करेन को गैर जिम्मेदार, हवा हवाई लड़की के रूप में देखने लगा। वह कभी किसी चीज को गंभीरता से नहीं लेती है, मैं उस पर भरोसा नहीं कर सकता।
और करेन टेड को एक आलोचनात्मक तानाशाह के रूप में देखने लगी, जो उसके हर काम में मीन मेख निकालता रहता था। अंत में यह विवाह बच गया सिर्फ इसलिए क्योंकि दोनों ने गुस्सैल ठप्पों से नहीं बल्कि सहायक कार्यों द्वारा एक दूसरे पर प्रतिक्रिया देना सीख लिया। एक दिन जब करेन काम के बोझ से दबी हुई थी, तब घर लौटने पर टेड को घर गंदा दिखा। वह नाराज था और उसे फटकारना चाहता था, लेकिन उसने बेक से सीखी बात पर अमल करते हुए खुद से पूछा, यहाँ करने के लिए उपयुक्त काम क्या है? अपने खुद के सवाल का जवाब देते हुए वह घर साफ करने लगा। वह आलोचनात्मक होने के बजाय करेन को समर्थन दे रहा था। क्या इस विवाह को बचाया जा सकता है? आरोन बेक परामर्श में दंपतियों से कहते हैं कि वे कभी इन निश्चित मानसिकता वाले विचारों को दिमाग में जगह ना दें। मेरा साझेदार नहीं बदल सकता, कोई भी चीज़ हमारे संबंध को बेहतर नहीं बना सकती। वे कहते हैं कि ये विचार लगभग हमेशा गलत होते हैं। कई बार ये विचार ना सोचना मुश्किल होता है, जैसा बिल और हिलेरी क्लिंटन के मामले में हुआ। जब क्लिंटन राष्ट्रपति थे तो उन्होंने मोनिका लेविंस्की से अपने संबंध को लेकर अपनी पत्नी और देश से झूठ बोला। हिलेरी ने उनकी रक्षा करते हुए कहा, मेरे पति में और दोस्त तो हो सकते हैं, लेकिन उन्होंने कभी मुझसे झूठ नहीं बोला। सच्चाई सामने आ गई, जैसे कि यह आ ही जाती है। खास तौर पर जब एक विशेष प्रोसिक्यूटर मदद कर रहा हो। हिलेरी आग बबूला हो गई क्योंकि उन्हें धोखा दिया गया था। अब उन्हें यह निर्णय लेना था कि क्या बिल स्थायी रूप से बुरे और अविश्वसनीय पति हैं या फिर ऐसे इंसान हैं जिन्हें बहुत सारी मदद की ज़रूरत है। एक महत्वपूर्ण बिंदु को सामने लाने का यह अच्छा समय है। साझेदार बदल सकता है। इस विश्वास का मतलब यह भरोसा करना नहीं है कि साझेदार बदलेगा। बदलाव करने के लिए साझेदार के मन में परिवर्तन की इच्छा होनी चाहिए, परिवर्तन का संकल्प होना चाहिए और इसकी दिशा में ठोस काम करने की इच्छा भी होनी चाहिए। क्लिंटन दंपति परामर्श लेने गए और इस प्रक्रिया में साल भर तक सप्ताह में एक पूरा दिन बिताया। परामर्श के जरिए बिल को यह समझ आया कि शराबी अभिभावकों की संतान होने की वजह से उन्होंने दोहरी जिंदगी जीना सीखा था। एक तरफ तो उन्होंने बचपन से ही अत्यधिक जिम्मेदारी लेना सीखा था। मिसाल के तौर पर बचपन में उन्होंने अपने सौतेले पिता को गंभीरता से रोका था कि वे उनकी मां की पिटाई ना करें।
दूसरी तरफ उनके जीवन का एक दूसरा पहलू भी था, जहां वे बहुत कम जिम्मेदारी लेते थे, जहां वे लोगों को यह विश्वास दिलाते थे कि हर चीज़ ठीक है, चाहे जो भी हो रहा हो। इस वजह से वे टीवी पर आकर गंभीरता से यह कसम खा सकते थे कि लेविंस्की के साथ उनका कोई चक्कर नहीं है। वे जिम्मेदारी रहित और उच्च अस्वीकृति वाले स्थान में थे। लोग हिलेरी से उन्हें माफ करने का आग्रह कर रहे थे। एक शाम को स्टीवी वंडर ने व्हाइट हाउस फोन करके पूछा कि क्या वे वहां आ सकते हैं। उन्होंने क्षमा की शक्ति पर उनके लिए एक गीत लिखा था और उन्होंने उस रात हिलेरी को वह सुनाया। लेकिन हिलेरी उस इंसान को माफ नहीं कर सकती थी जिसे वे झूठा और धोखेबाज मानती हों। वे तो केवल उस इंसान को माफ़ी कर सकती थीं जिसके बारे में वे यह मानती हों कि वह अपनी समस्याओं से गंभीरता से जूझ रहा है और विकास करने की कोशिश कर रहा है। शत्रु के रूप में साझेदार। निश्चित मानसिकता होने पर एक पल आपका साझेदार आपके जीवन की रोशनी होता है, अगले ही पल वह आपका शत्रु बन जाता है। लोग किसी प्रियजन को शत्रु में क्यों बदलना चाहेंगे? जब आप दूसरे कामों में असफल होते हैं तो किसी दूसरे को दोष देते रहना कठिन होता है, लेकिन जब किसी संबंध में कोई चीज़ गड़बड़ होती है तो किसी दूसरे को दोष देना आसान होता है। वास्तव में निश्चित मानसिकता में आपके पास सीमित विकल्प होते हैं। एक विकल्प होता है अपने खुद के स्थायी गुणों को दोष देना और दूसरा होता है अपने साझेदार के अस्थायी गुणों को दोष देना। आप देख सकते हैं कि सामने वाले पर दोष मढ़ना कितना लुभावना होता है। जब भी किसी संबंध में कोई चीज़ गड़बड़ हो जाती है तो मेरी निश्चित मानसिकता की विरासत के रूप में मुझमें अब भी अपनी रक्षा करने और दोष देने की प्रबल इच्छा होती है। यह मेरी गलती नहीं है। इस बुरी आदत से निपटने के लिए मेरे पति और मैंने एक तीसरे शख्स का आविष्कार किया, मॉरिस नामक एक काल्पनिक आदमी। जब भी मैं इस बारे में शुरू होती हूँ कि किसे दोष देना है तो हम बेचारे मॉरिस को सामने ले आते हैं और उसे दोष देने लगते हैं। याद रखें कि निश्चित मानसिकता वाले लोगों के लिए क्षमा करना कितना मुश्किल होता है। इसका एक हिस्सा यह है कि उन्हें यह महसूस होता है कि अस्वीकृति या विच्छेद ने उन्हें दाग दिया है, लेकिन दूसरा हिस्सा यह है कि अगर वे साझेदार को क्षमा करते हैं, अगर वे उसे अच्छे इंसान के रूप में देखते हैं, तो उन्हें खुद पर ज़्यादा दोष लेना होता है। अगर मेरा साझेदार अच्छा इंसान है तो मैं ही बुरी होऊँगी, तब गलती मेरी ही होगी। यही चीज़ अभिभावकों के साथ हो सकती है। अगर आपके किसी अभिभावक के साथ मुश्किल संबंध हैं तो यह किसकी गलती है?
अगर आपके माता-पिता ने आपको पर्याप्त प्यार नहीं किया तो वे बुरे माता-पिता थे या आप ही प्यार करने लायक नहीं थे? ये वे तीखे सवाल हैं जो निश्चित मानसिकता के भीतर हमें सताते रहते हैं। क्या बाहर निकलने का कोई रास्ता है? मैं भी इसी दुविधा में थी। मेरी माँ मुझे प्यार नहीं करती थी। अपने ज़्यादातर जीवन मैंने उन्हें दोष देकर और कटु महसूस करके इसे झेला। लेकिन मैं केवल अपनी रक्षा करके ही संतुष्ट नहीं थी। मेरे मन में अपनी माँ के साथ प्रेमपूर्ण संबंध बनाने की हसरत थी। लेकिन मैं जो आखिरी चीज़ चाहती थी वह थी उनमें से एक संतान बनना, जो किसी प्रेम रोकने वाले अभिभावक से अनुमोदन की भीख मांगे। फिर मुझे एक बात का एहसास हुआ, मेरा आधे संबंध पर नियंत्रण था, अपने आधे हिस्से पर। मेरे पास संबंध का आधा हिस्सा तो था, कम से कम मैं वह प्रेमपूर्ण बेटी बन सकती थी जो मैं बनना चाहती थी। एक दृष्टिकोण से यह मायने नहीं रखता था कि वे क्या करती हैं, मैं जहाँ थी फिर फिर भी उससे आगे ही रहूँगी। इसका परिणाम क्या हुआ? मैंने अपनी कटुता को छोड़ने और संबंध में आगे कदम बढ़ाने में विकास का एक ज़बरदस्त एहसास अनुभव किया। बाकी दरअसल प्रासंगिक नहीं है क्योंकि मैं पुष्टि नहीं चाह रही थी, लेकिन मैं आपको फिर भी बता देती हूँ। एक अप्रत्याशित चीज़ हुई। तीन साल बाद मेरी माँ ने मुझसे कहा, अगर कोई मुझे बताता कि मैं अपनी संतानों से प्रेम नहीं करती थी तो मैं अपमानित महसूस करती, लेकिन अब मुझे एहसास होता है कि यह सच था। चाहे मामला यह था कि मेरे माता-पिता मुझे प्यार नहीं करते थे या मैं अपने आप में ही ज़्यादा व्यस्त थी या मैं नहीं जानती थी कि प्रेम क्या था, मैं नहीं जानती थी कि असली समस्या क्या थी, लेकिन अब मैं जानती हूँ कि यह क्या है। उस समय से 25 साल बाद उनकी मृत्यु तक हम ज़्यादा करीब आते गए। हम दोनों ही काफ़ी जीवंत थे, लेकिन एक दूसरे के सामने हम और ज़्यादा जीवंत हो जाते थे। एक बार कुछ साल पहले जब उन्हें स्ट्रोक आया तो डॉक्टरों ने मुझे चेतावनी दी कि वे बोल नहीं सकती थीं और हो सकता है कि वे कभी ना बोल पाएँ। मैं उनके कमरे में गई। उन्होंने मुझे देखा और बोला, कैरोल, मुझे तुम्हारे कपड़े बहुत पसंद आए।
उस पहले कदम को उठाने, विकास को चुनने और अस्वीकृति का जोखिम लेने की अनुमति मुझे किसने दी? निश्चित मानसिकता में मुझे अपने दोषारोपण और कटुता की ज़रूरत थी। इससे मुझे ज़्यादा न्याय संगत, शक्तिशाली और पूर्ण महसूस होता था, बजाय यह सोचने के कि दोष मेरा था। विकासवादी मानसिकता ने मुझे दोषारोपण को छोड़कर आगे बढ़ने की अनुमति दी। विकासवादी मानसिकता की बदौलत मुझे माँ मिल गई। मुझे याद है कि जब हम बच्चे थे और कोई मूर्खतापूर्ण चीज़ करते थे, जैसे अपना आइसक्रीम कोन अपने पैरों पर गिराना, तो हम अपने दोस्त की तरफ मुड़कर कहते थे, देखा, तुम्हारी वजह से यह हो गया। दोषारोपण आपको कम मूर्खतापूर्ण महसूस करा सकता है, लेकिन आपके पास अब भी आइसक्रीम से भरा जूता है और एक दोस्त है जो रक्षात्मक हो गया है। किसी संबंध में विकासवादी मानसिकता आपको दोषारोपण से ऊपर उठाती है, समस्या को समझने देती है और इसे दुरुस्त करने की कोशिश करने देती है। मिलकर। प्रतिस्पर्धा कौन सबसे महान है? निश्चित मानसिकता में आपको अपनी सक्षमता को साबित करते रहना होता है, इसलिए इसमें अपने साझेदार के साथ प्रतिस्पर्धा में उतरना आसान होता है। कौन ज़्यादा स्मार्ट है, ज़्यादा गुणी है, ज़्यादा पसंद करने लायक है। सूजन का एक बॉयफ्रेंड था जो चिंता करता था कि वह आकर्षण का केंद्र बन जाएगी और वह खुद स्टेपनी जैसा रहेगा। अगर सूजन कुछ हो जाएगी तो वह कुछ नहीं होगा, लेकिन मार्टिन किसी से दूर नहीं था। वह अपने क्षेत्र में बहुत सफल था, यहाँ तक कि सम्मानित भी। वह आकर्षक था और उसे लोग काफ़ी पसंद भी करते थे। इसीलिए पहले पहल तो सूजन ने पूरे मामले को हल्के में लिया। फिर उन्होंने एक साथ एक सम्मेलन में हिस्सा लिया। वे अलग अलग आए थे और चेक इन करते वक्त सूजन ने लॉबी में होटल स्टाफ से दोस्ताना बातचीत की। उस शाम जब दंपति लॉबी में आए तो पूरे स्टाफ ने सूजन का गर्मजोशी से स्वागत किया। मार्टिन ने दांत भींचे। फिर उन्होंने डिनर के लिए एक टैक्सी पकड़ी। यात्रा के अंत में ड्राइवर सूजन का गुणगान करने लगा, आपकी किस्मत कितनी अच्छी है सर। हाँ सर, मैडम बहुत अच्छी हैं। मार्टिन ने मुंह पिचकाया बिचकाया। पूरा वीकेंड इसी तरह बीता और जब तक वे सम्मेलन से घर लौटे उनका संबंध बहुत तनावपूर्ण हो गया था।
मोर्टिन सक्रियता से प्रतिस्पर्धी नहीं था। उसने सूजन से आगे निकलने की कोशिश नहीं की। उसे तो बस यह अफसोस था कि वह ज़्यादा लोकप्रिय दिख रही थी। लेकिन कुछ साझेदार सीधे सीधे टकराव मोल ले लेते हैं। वैज्ञानिक सिंथिया जो भी करती थी लगभग हर चीज़ में महारत हासिल कर लेती थी। इतनी कि वह अपने साझेदारों को धूल चटा देती थी। यह सही हो सकता था अगर वह हमेशा उनके इलाके में नहीं आती। उसने एक अभिनेता से शादी की। इसके बाद वह नाटक लिखने लगी और उनमें अभिनय भी करने लगी। सब शानदार तरीके से उसने कहा कि वह अपने साथी के जीवन और रुचियों में शिरकत करने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसका पार्ट टाइम शौक साथी के कैरियर से ज़्यादा तेज दमक रहा था। उसे महसूस हुआ कि उसे खुद को दोबारा खोजने के लिए संबंध से छुटकारा पाना होगा। इसके बाद उसने एक संगीतकार से शादी की, जो एक बेहतरीन कुक था और इसमें ज़्यादा समय नहीं लगा जब सिंथिया अविश्वसनीय व्यंजन बनाने लगी और उनका आविष्कार करने लगी। एक बार फिर डिप्रेशन का शिकार पति अंततः भाग गया। सिंथिया ने अपने साझेदारों की निजी पहचान के लिए कोई जगह ही नहीं छोड़ी। उसे उनकी हर योग्यता में उनकी बराबरी का होने या उनसे आगे निकलने की ज़रूरत महसूस होती थी। अपने साझेदारों का समर्थन करने और उनके जीवन में रुचि दिखाने के कई अच्छे तरीके होते हैं। यह उनमें से एक नहीं है। संबंधों का विकास करना। जब लोग किसी संबंध में कदम रखते हैं तो उनके सामने एक ऐसा साझेदार होता है जो उनसे अलग होता है और उन्होंने अब तक यह नहीं सीखा है कि भिन्नताओं से कैसे निपटना है। अच्छे संबंध में लोग इन योग्यताओं का विकास करते हैं और ऐसा करने पर दोनों ही साझेदारों का विकास होता है तथा संबंध गहरा होता है। लेकिन इसके लिए लोगों को यह महसूस करने की ज़रूरत होती है कि वे एक ही तरफ़ हैं। लॉरा किस्मत वाली थी, वह आत्मकेंद्रित और रक्षात्मक हो सकती थी। वह चिल्ला सकती थी और मुँह फुला सकती थी, लेकिन जेम्स इसे कभी व्यक्तिगत रूप से नहीं लेता था और उसे हमेशा महसूस होता था कि ज़रूरत के वक्त वह हमेशा उसके साथ होती थी। इसीलिए जब वह क्रोधित हो जाती तो जेम्स उसे शांत कराता था और उससे शांति से बात करता था। समय के साथ लॉरा ने क्रोधित होना और मुँह फुलाना छोड़ दिया।
जब विश्वास का माहौल विकसित हुआ तो वे एक दूसरे के विकास में गहरी रुचि लेने लगे। जेम्स एक कारपोरेशन बना रहा था और लॉरा उसकी योजनाओं पर तथा उसके सामने आ रही समस्याओं पर घंटों बातचीत करती थी। लॉरा ने हमेशा से बच्चों की पुस्तकें लिखने का सपना देखा था। जेम्स ने कहा कि वह अपने विचारों पर अमल करे और पहला ड्राफ्ट लिखे। उसने लॉरा को अपने एक परिचित से संपर्क करने को कहा, जो एक इलस्ट्रेटर था। इस संबंध की पृष्ठभूमि में हर साझेदार वे चीज़ें करने में सामने वाले की मदद कर रहा था जो वे करना चाहते थे और वह व्यक्ति बनने में जो वे बनना चाहते थे। कुछ समय पहले मैं एक सहेली से बात कर रही थी कि कुछ लोग बच्चे पालने के बारे में कैसा विचार रखते हैं कि अभिभावकों से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। इस दृष्टिकोण को स्पष्ट करने के लिए उसने इसकी तुलना वैवाहिक संबंध से की। यह विवाह में साझेदारों जैसा है। हर व्यक्ति संबंध में पूरी तरह से बना बनाया आता है और आपका साझेदार जैसा होता है उसे आप प्रवाहित, प्रभावित नहीं कर सकते हैं। ओह नहीं, मैंने जवाब दिया, मेरे लिए तो विवाह का पूरा मतलब ही अपने साझेदार के विकास को प्रोत्साहित करना है, साथ ही उसके द्वारा अपने विकास को भी प्रोत्साहित कराना है। इससे मेरा मतलब माई फेयर लेडी जैसी चीज़ नहीं है, जहाँ आप साझेदारों को सिर से पैर तक बदलने की कोशिश करते हैं, जो फिर यह महसूस करते हैं कि वर्तमान स्वरूप में पर्याप्त अच्छे नहीं हैं। मेरा मतलब है संबंध के भीतर साझेदारों के लक्ष्यों और उनकी क्षमता तक पहुँचने में उनकी सहायता करना। यह सक्रिय विकासवादी मानसिकता है। मित्रता। साझेदारी की तरह ही मित्रता भी ऐसी जगह है जहाँ हमारे पास एक दूसरे के विकास को बढ़ाने और एक दूसरे की पुष्टि करने का अवसर होता है। दोनों ही महत्वपूर्ण है। मित्र विकासशील मित्र विकासशील निर्णय लेने के लिए एक दूसरे को बुद्धिमत्ता और साहस प्रदान कर सकते हैं। मित्र एक दूसरे के अच्छे गुणों के बारे में एक दूसरे को आश्वस्त कर सकते हैं। गुणों की प्रशंसा करने के खतरों के बावजूद ऐसा समय आता है जब हमें खुद के बारे में आश्वासन की ज़रूरत होती है। मुझे बताएँ कि मैं बुरी नहीं हूँ जो मैंने अपने बॉयफ्रेंड के साथ संबंध तोड़ा। मुझे बताएँ कि मैं मूर्ख नहीं हूँ, हालाँकि मैं परीक्षा में फेल हो गया हूँ।
वास्तव में ये मौके हमें समर्थन प्रदान करने और विकास का संदेश पहुँचाने का मौका देते हैं। आपने उस संबंध को तीन साल तक हर चीज़ दी और उसने परिस्थितियों को बेहतर बनाने की कोई कोशिश नहीं की। मैं सोचती हूँ कि आप सही हैं, जो आप आगे बढ़ गई। या उस परीक्षा में क्या हुआ था? क्या आप सामग्री को समझ गए थे? क्या आपने पर्याप्त अध्ययन किया था? क्या आप सोचते हैं कि आपको ट्यूटर की ज़रूरत थी? आइए इस बारे में बात करते हैं। लेकिन सभी संबंधों की तरह ही खुद को साबित करने की लोगों की ज़रूरत गलत दिशा में पलड़ा झुका सकती है। सेरी लेवी ने एक अध्ययन किया जो मित्रता के बारे में तो नहीं था, लेकिन एक महत्वपूर्ण और प्रासंगिक बिंदु उठाता है। लेवी ने किशोर लड़कों के आत्मगौरव को मापा और फिर उनसे पूछा कि वे लड़कियों के बारे में नकारात्मक रूढ़ियों में कितना यकीन करते हैं। मिसाल के तौर पर उनका कितना मानना था कि लड़कियाँ गणित में बदतर होती हैं या लड़कों से कम तार्किक होती हैं। एक बार फिर उन्होंने उनके आत्मगौरव को मापा। जिन लड़कों का विश्वास निश्चित मानसिकता में था, उनके आत्मगौरव में वृद्धि नज़र आई जब उन्होंने रूढ़ियों का समर्थन किया। लड़कियाँ ज़्यादा मूर्ख और अस्थिर होती हैं, यह सोचने से वे खुद के बारे में बेहतर महसूस करने लगे। विकासवादी मानसिकता वाले लड़कों के रूढ़ियों से सहमत होने की कम संभावना थी, लेकिन जब उन्होंने ऐसा किया भी तो इससे उनके अहम में वृद्धि नहीं हुई। यह मानसिकता मित्रताओं में भी घुसपैठ कर सकती है। आप जितने कमतर हैं, मैं उतना ही बेहतर महसूस करता हूँ वाला विचार। एक दिन मैं एक प्रिय साझेदार सहेली से बात कर रही थी। मैं इस बारे में हैरान थी कि वह अपनी कुछ सहेलियों के व्यवहार को क्यों झेलती है। दरअसल मैं इस बारे में हैरान थी कि उसने इन लोगों से दोस्ती की ही क्यों। एक तो अक्सर गैर जिम्मेदार तरीके से काम करती थी, दूसरी अपने पति के साथ बेशर्मी से फ्लर्ट करती थी। उसका जवाब यह था कि हर व्यक्ति में अच्छे और बुरे गुण होते हैं और सच तो यह है कि अगर आप केवल आदर्श लोगों की ही तलाश करें तो आपका सामाजिक दायरा बहुत सीमित हो जाएगा। बहरहाल, वह एक चीज़ बर्दाश्त नहीं करती थी, उन लोगों को जो उसे उसके बारे में बुरा महसूस कराते थे।
हम सभी इन लोगों को जानते हैं, वे प्रतिभाशाली, सम्मोहक और मज़ेदार हो सकते हैं, लेकिन उनके साथ रहने पर आप कमतर महसूस करते हैं। आप पूछ सकते हैं, क्या मैं खुद पर बस एक संख्या लगा रहा हूँ? लेकिन यह अक्सर वे होते हैं जो अपनी श्रेष्ठता और आपकी हीनता को स्थापित करके खुद को ऊँचा दिखाने की कोशिश करते हैं। यह आपको सक्रियता से नीचे रखकर किया जा सकता है या फिर आपके प्रति उनके लापरवाह तरीके से भी किया जा सकता है। इनमें से चाहे जो तरीका हो, आप उनकी योग्यताओं की पुष्टि करने वाले वाहन या शिकार होते हैं। मैं अपनी एक सहेली के पचासवें जन्मदिन की पार्टी में गई थी और उसकी बहन ने प्रशंसित व्याख्यान दिया। उसकी बहन ने बताया कि मेरी सहेली की काम वासना की भूख अतृप्त थी और वह खुशकिस्मत है जो उसने कम उम्र के एक युवक से शादी की, जो उसे संतुष्ट कर सकता है। मज़े मज़े में उसने मेरी सहेली के चेहरे, मोहरे, मस्तिष्क और मातृत्व योग्यताओं की तहकीकात कर डाली। इस प्रशिक्षित के बाद मुझे अचानक यह कहावत याद आई, जब आपके पास ऐसे दोस्त हों तो आपको दुश्मनों की ज़रूरत नहीं है। दोस्त आपका भला ना चाहे, यह एहसास करना मुश्किल होता है। एक रात को मुझे एक बहुत स्पष्ट सपना आया। मेरी जान पहचान का एक व्यक्ति मेरे घर में आया और एक एक करके मेरी सारी मूल्यवान चीज़ें ले गया। जो जो हो रहा था उसे मैं सपने में देख सकती थी, लेकिन यह नहीं देख सकती थी कि वह आखिर कौन था। एक बिंदु पर मैंने घुसपैठिए से पूछा, क्या आप उस चीज़ को नहीं छोड़ सकते? वह मेरे लिए बहुत मायने रखती है। लेकिन वह व्यक्ति पूरी निष्ठुरता से हर मूल्यवान चीज़ ले गया। अगली सुबह मुझे एहसास हुआ कि वह कौन था और मेरे सपने का क्या मतलब था। पिछले साल एक करीबी मित्र अपने काम में अपनी मदद के लिए मुझे लगातार पुकार पुकार रहा था। मैं उसका काम कर देती थी, वह बहुत तनाव में दिख रहा था और पहले पहल तो मुझे खुशी हुई कि मैं अपनी योग्यताओं से उसकी मदद कर रही हूँ, लेकिन यह अंतहीन सिलसिला था, वह किसी तरह का कोई श्रेय या प्रतिदान नहीं दे रहा था और सबसे बड़ी बात, वह इसके लिए मुझे सजा भी देता था। यह हरगिज मत सोचना कि आप कभी इतना अच्छा काम कर सकती हैं।
आपने मेरे काम को तराशने में मदद ज़रूर की है, लेकिन आप कभी इतनी सृजनात्मक नहीं हो सकती। वह खुद को कमतर महसूस ना करे, इसीलिए वह मुझे कमतर होने का एहसास दिला रहा था। मेरे सपने ने मुझे बता दिया कि अब लकीर खींचने का समय आ गया था। मुझमें भी निश्चित मानसिकता का दोष रहा है। मैं लोगों को नीचा तो नहीं दिखाती हूँ, लेकिन पुष्टि की ज़रूरत होने पर लोगों का इस्तेमाल कभी कभार हो जाता है। जब मैं स्नातक विद्यार्थी थी तो एक बार मैं ट्रेन से न्यूयॉर्क जा रही थी और मैं एक बहुत अच्छे व्यवसायी के बगल में बैठी। मेरे हिसाब से हमारे बीच अच्छी बातचीत हुई और डेढ़ घंटे की यात्रा में विचारों का खुशनुमा आदान प्रदान हुआ। लेकिन हमारी मुलाकात के अंत में वह बोला, अपने बारे में मुझे बताने के लिए धन्यवाद। इससे मुझे गहरा धक्का लगा। मैंने उसे अपनी पुष्टि करने लायक समझा था। आकर्षक, बुद्धिमान, सफल, और मैंने इसी काम के लिए उसका इस्तेमाल किया था। मैंने इंसान के रूप में उसमें कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई थी, बल्कि अपनी उत्कृष्टता के आईने के रूप में उसमें रुचि ली थी। सौभाग्य से उसने आईने में जो दिखाया वह मेरे लिए कहीं अधिक मूल्यवान सबक था। पारंपरिक बुद्धिमत्ता कहती है कि आपको ज़रूरत के समय ही पता चलता है कि आपके मित्र कौन हैं, और ज़ाहिर है इस दृष्टिकोण में सच्चाई है। जब आप मुश्किल में होते हैं तो आपके साथ कौन खड़ा रहेगा। बहरहाल, कई बार इससे भी ज़्यादा कठिन प्रश्न यह होता है, जब अच्छी चीज़ें होती हैं तो आप किसे बता सकते हैं। जब आपको शानदार जब आपको कोई शानदार साथी मिल जाता है, जब आपको एक बहुत अच्छी नौकरी या प्रमोशन मिल जाता है, जब आपका बच्चा झंडे गाड़ता है, या इसे सुनकर कौन खुश होगा। आपकी सफलताओं और दुर्भाग्य से दूसरे लोगों का आत्मगौरव जोखिम में नहीं पड़ता है। अहम की दृष्टि से देखें तो किसी जरूरतमंद व्यक्ति के प्रति सहानुभूति रखना ज़्यादा आसान होता है। जिन लोगों को श्रेष्ठ होने से आत्मगौरव मिलता है, उनके लिए आपकी खूबियाँ और सफलताएँ समस्या का कारण होती हैं। संकोच। कई मायने में संकोच उसका उल्टा पहलू है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। हम उन लोगों की जांच कर रहे हैं जो खुद को ऊपर उठाने के लिए दूसरों का इस्तेमाल करते हैं। संकोची लोगों को यह चिंता सताती है कि दूसरे लोग उन्हें नीचे ले आएंगे। वे अक्सर सामाजिक स्थितियों में आलोचना या शर्मिंदा होने की चिंता करते हैं।
लोगों का संकोच उन्हें मित्र और संबंध बनाने से रोक सकता है। संकोची लोग बताते हैं कि नए लोगों से मिलने पर वे चिंतित महसूस करते हैं। उनके दिल की धड़कन तेज हो जाती है, उनका चेहरा लाल पड़ जाता है। वे नजरें मिलाकर बात नहीं करते हैं और वे जल्द से जल्द मुलाकात खत्म करने की कोशिश करते हैं। हालाँकि इस सबके पीछे संकोची लोग अद्भुत और रोचक हो सकते हैं, लेकिन वे अपना यह पहलू अक्सर किसी नए व्यक्ति के सामने नहीं दिखाते हैं और वे यह बात जानते हैं। मानसिकताएँ हमें संकोच के बारे में क्या सिखा सकती हैं? जेनिफर बियर ने यह पता लगाने के लिए सैकड़ों लोगों का अध्ययन किया। उन्होंने लोगों की मानसिकताओं को मापा, उनके संकोच का आकलन किया और फिर परिचय के लिए उन्हें एक बार में दो दो करके साथ लाई। पूरी चीज का फिल्मांकन हुआ और बाद में प्रशिक्षित आकलनकर्ताओं ने फिल्म देखकर चर्चाओं का मूल्यांकन किया। बियर ने पहले पहल तो यह पाया कि निश्चित मानसिकता वाले लोगों के संकोची होने की ज़्यादा संभावना होती है। इसमें समझदारी नजर आती है। निश्चित मानसिकता आपको आलोचना या मूल्यांकन के बारे में चिंतित बना देती है, जिससे आप ज़्यादा संकोची और तनावग्रस्त बन जाते हैं। लेकिन दोनों ही मानसिकताओं के बहुत सारे संकोची लोग थे और उन्हें ज़्यादा करीब से देखने पर एक ज़्यादा रोचक चीज़ का पता चला। संकोच निश्चित मानसिकता वाले लोगों के सामाजिक व्यवहार को नुकसान पहुंचाता था, लेकिन यह विकासवादी मानसिकता वाले लोगों के सामाजिक संबंधों को नुकसान नहीं पहुंचाता था। आकलनकर्ताओं के आकलन ने दिखाया कि हालाँकि चर्चा के शुरुआती पाँच मिनट तक निश्चित मानसिकता और विकासवादी मानसिकता वाले दोनों तरह के संकोची लोग बहुत घबराए दिख रहे थे, लेकिन उसके बाद विकासवादी मानसिकता वाले संकोची लोगों ने ज़्यादा सामाजिक योग्यताएँ दिखाईं, जिससे सामने वाले ने उन्हें ज़्यादा पसंद किया और ज़्यादा खुशनुमा बातचीत हुई। दरअसल कुछ समय की चर्चा के बाद वे गैर संकोची लोगों जैसे दिखने लगे। इसके पीछे अच्छे कारण हैं। एक बात तो यह थी कि विकासवादी मानसिकता वाले संकोची लोग सामाजिक स्थितियों को चुनौती मानते थे। हालाँकि उन्हें तनाव महसूस होता था, लेकिन फिर भी वे किसी नए व्यक्ति से मिलने के अवसर का सक्रियता से स्वागत करते थे। इसके बजाय निश्चित मानसिकता वाले संकोची लोग किसी ऐसे व्यक्ति से मिलने से कतराना चाहते थे जो सामाजिक दृष्टि से उनसे ज़्यादा योग्य हो सकता था। उन्होंने कहा कि उन्हें गलतियाँ करने की ज़्यादा चिंता थी, इसीलिए निश्चित मानसिकता और विकासवादी मानसिकता वाले लोगों ने अलग-अलग नज़रियों से स्थिति का सामना किया। एक ने चुनौती को अंगीकार किया और दूसरा जोखिम से डरता रहा।
इन भिन्न नजरियों की वजह से बातचीत बढ़ने पर विकासवादी मानसिकता वाले संकोची लोगों का संकोच और घबराहट कम हो गई, लेकिन संकोची निश्चित मानसिकता वाले लोग बाद में भी घबराते रहे और सामाजिक रूप से अटपटी चीजें करते रहे, जैसे आँखों का संपर्क ना करना या बात करने से कतराना। आप देख सकते हैं कि इन अलग-अलग तरह के व्यवहारों का दोस्त बनाने पर कैसा प्रभाव पड़ेगा। विकासवादी मानसिकता वाले संकोची लोग अपने संकोच पर काबू करते हैं, वे बाहर जाकर नए लोगों से मिलते हैं और जब उनकी घबराहट शांत हो जाती है तो उनके संबंध सामान्य रूप से आगे बढ़ते हैं। संकोच उन पर कब्जा नहीं करता है। लेकिन निश्चित मानसिकता वाले लोगों के लिए संकोच सारा नियंत्रण अपने हाथ में ले लेता है। इसकी वजह से वे सामाजिक स्थितियों में नए लोगों से दूर रहते हैं और अगर कभी उनके पास आ भी गए तो भी वे अपना रक्षा कवच ढीला नहीं करते और अपने डरों से छुटकारा नहीं पाते हैं। मनोविश्लेषण के प्रोफेसर और मनोचिकित्सक स्कॉट वेटजलर अपने ग्राहक जॉर्ज का वर्णन करते हैं, जो निश्चित मानसिकता वाले संकोची व्यक्ति की जीती जागती तस्वीर है। जॉर्ज बहुत ही ज़्यादा संकोची था, खास तौर पर महिलाओं के साथ रहने पर। वह बेहतरीन वाकपटु और आत्मविश्वासी दिखने के लिए इतना उत्सुक था और इतना चिंतित था कि वह अति उत्सुक और फूहड़ दिखेगा कि वह महिलाओं के साथ भावहीन व्यवहार करता था। जब उसकी आकर्षक सहकर्मी जिन ने उसके साथ फ्लर्टिंग शुरू की तो वह इतना परेशान हो गया कि उससे कतराने लगा। फिर एक दिन जिन ने उसे एक नज़दीकी कॉफ़ी शॉप में घेर लिया और कहा कि वह उसे अपने साथ आने के लिए आमंत्रित करे। जब वह उसे प्रभावित करने के लिए कोई चतुर प्रतिक्रिया नहीं सोच पाया तो उसने जवाब दिया, मेरे लिए यह मायने नहीं रखता कि आप साथ बैठती हैं या नहीं। जॉर्ज, तुम क्या कर रहे हो? वह अस्वीकृति से अपनी रक्षा करने की कोशिश कर रहा था, इसीलिए ज़्यादा रुचि प्रदर्शित करने से कतरा रहा था और वह इस अजीब स्थिति को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा था। वह इसमें सफल भी रहा। निश्चित रूप से उसकी ज़्यादा रुचि नहीं दिख रही थी और यह देखकर जीन फटाफट वहाँ से बाहर चली गई और मुलाकात जल्दी ही ख़त्म हो गई। वह जेनिफर बियर के अध्ययन के लोगों जैसा ही था, सामाजिक मूल्यांकन के डर से नियंत्रित, जिसने उसे संपर्क करने से रोक दिया।
वेटजलर ने धीरे धीरे जॉर्ज की मदद की कि वह मूल्यांकन या आलोचना पर अपनी एकाग्रता छोड़ दे। उसे यह समझ में आ गया कि जीन का इरादा उसका मूल्यांकन करना या उसका अपमान करना नहीं था। वह तो उसे जानने की कोशिश कर रही थी। जब एकाग्रता मूल्यांकन के बजाय संबंध विकसित करने पर केंद्रित हो गई तो जॉर्ज अंततः पारस्परिक आदान प्रदान करने में समर्थ हुआ। अपनी चिंता के बावजूद वह जिन के पास गया, अपने बदतमीजी भरे व्यवहार के लिए क्षमा मांगी और उसे लंच पर आमंत्रित किया। जिन ने आमंत्रण स्वीकार कर लिया। यही नहीं, वह उतनी आलोचनात्मक कतई नहीं निकली जितना जॉर्ज को डर था, जितना जॉर्ज को डर था। दबंग और शिकार, प्रतिशोध पर दोबारा विचार। हम दोबारा अस्वीकृति पर आते आ गए हैं, क्योंकि सिर्फ़ प्रेम संबंधों में ही लोग भयंकर अस्वीकृतियों का अनुभव नहीं करते हैं। यह स्कूलों में हर दिन होता है। ग्रेड स्कूल से ही कुछ बच्चों को शिकार बनाया जाता है। उनका मखौल उड़ाया जाता है, उन्हें यातना दी जाती है और मारा जाता है तथा इसके पीछे उनकी कोई गलती नहीं होती। इसके कारण कुछ भी हो सकते हैं। यह उनके कातर व्यक्तित्व की वजह से हो सकता है, उनके दिखने के आधार पर हो सकता है, इस वजह से हो सकता है कि उनकी पृष्ठभूमि क्या है या वे कितने स्मार्ट हैं। कई बार वे पर्याप्त स्मार्ट नहीं होते, कई बार वे ज़रूरत से ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। यह हर दिन होने वाली घटना जीवन एक दुस्वप्न बना देती है और यहीं से बरसों तक डिप्रेशन और क्रोध का सिलसिला शुरू हो जाता है। स्थिति और भी बदतर इसलिए हो जाती है क्योंकि स्कूल वाले अक्सर इस बारे में कुछ भी नहीं करते। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह काम अक्सर शिक्षकों की नज़रें बचाकर किया जाता है या फिर स्कूल के लोकप्रिय विद्यार्थी यह काम करते हैं, जैसे खिलाड़ी। इस मामले में प्राय ऐसा होता है कि दबंग विद्यार्थियों के बजाय शिकार विद्यार्थियों को समस्याग्रस्त या मिसफिट मान लिया जाता है। समाज के रूप में इस ओर हमने अब तक बहुत कम ध्यान दिया है। फिर स्कूलों में गोलियाँ चलने लगी। कोलंबियाइन में जो सबसे कुख्यात गोलीकांड हुआ, उसकी वजह यही थी कि दो लड़कों को बरसों तक बेरहमी से सताया गया। एक साथी सताए गए शिकार ने वर्णन किया है कि उन्होंने अपने हाई स्कूल में क्या क्या झेला था।
गलियारों में खिलाड़ी बच्चों को लॉकर में धक्का देते थे और उन्हें बुरे बुरे नामों से बुलाते थे, जब तक कि हर कोई इस मज़ेदार प्रदर्शन पर हंसने नहीं लगता था। लंच के दौरान खिलाड़ी शिकारों की भोजन की प्लेट फर्श पर गिरा देते थे, उन्हें टंगड़ी मारकर गिरा देते थे या भोजन फेंक कर मारते थे। जब शिकार खाना खा रहे होते थे तो उन्हें टेबल पर पीछे से धक्का मारकर गिरा दिया जाता था। फिर जिम क्लास के पहले लॉकर रूम में दबंग लड़के इन शिकारों को मारते थे क्योंकि वहाँ शिक्षक आसपास नहीं होते थे। दबंग बच्चे कौन हैं? दबंगता मूल्यांकन के बारे में है। यह इस बात को स्थापित करने के बारे में है कि कौन ज़्यादा योग्य या महत्वपूर्ण है। ज़्यादा शक्तिशाली लड़के कम शक्तिशाली लड़कों की आलोचना करते हैं। वे उन्हें कम मूल्यवान इंसान मानते हैं और वे हर दिन उन्हें सताते हैं। यह स्पष्ट है कि दबंग लड़कों को इससे क्या मिलता है। सेरी लेवी के अध्ययन वाले लड़कों की तरह इससे उनका आत्मगौरव बढ़ जाता है। ऐसी बात नहीं है कि दबंग लड़कों में आत्मगौरव की कमी होती है, लेकिन दूसरों की आलोचना करने या उन्हें नीचा दिखाने से उनका आत्मगौरव तेज़ी से बढ़ जाता है। दबंग लड़के अपने कार्यों से सामाजिक प्रतिष्ठा हासिल करते हैं, बाकी उनका सम्मान कर सकते हैं और उन्हें शानदार, शक्तिशाली या मज़ेदार आंक सकते हैं या उनसे डर सकते हैं। दोनों में से जो भी स्थिति हो, उनकी साख बढ़ जाती है। दबंग लोगों में निश्चित मानसिकता वाली सोच प्रबल होती है। कुछ लोग श्रेष्ठ होते हैं और कुछ लोग हीन होते हैं और दबंग लोग कट्टर आलोचना करते हैं। कोलम्बाइन में गोली चलाने वाला एरिक हैरिस उनका आदर्श निशाना था। उसके सीने में विकृति थी, वह नाटा था, वह कंप्यूटर का दीवाना था और वह बाहरी था, यानी कोलोरेडो का मूल बासिंदा नहीं था। उन्होंने उसकी बेरहम आलोचना की और मूल्यांकन किया। शिकार और प्रतिशोध। सताए जाने पर शिकार कैसे प्रतिक्रिया करते हैं, इस बारे में भी निश्चित मानसिकता भूमिका निभा सकती है। जब लोग किसी अस्वीकृति से गहरी आलोचना महसूस करते हैं तो वे अपने बारे में बुरा महसूस करते हैं और कटुता से प्रतिक्रिया करते हैं। उन्हें निर्ममता से कमतर किया गया है और बदले में वे भी सामने वाले को कमतर करना चाहते हैं। अपने अध्ययनों में हमने अस्वीकृति के बाद पूरी तरह से सामान्य लोगों, बच्चों और वयस्कों को प्रतिशोध की हिंसक फंतासियां बुनते देखा है। उच्च शिक्षित, अच्छी तरह काम करने वाले वयस्क किसी गंभीर अस्वीकृति या धोखे के बाद शिद्दत से कहते हैं, मैं उसे मृत देखना चाहता था या मैं आसानी से उसका गला दबा सकता था। जब हम स्कूली हिंसा के बारे में सुनते हैं तो हम आमतौर पर सोचते हैं कि केवल बुरे घरों के बुरे बच्चे ही कानून अपने हाथ में ले सकते हैं, लेकिन यह आश्चर्यजनक है कि कितनी जल्दी निश्चित मानसिकता वाले सामान्य बच्चे हिंसक प्रतिशोध के बारे में सोचने लगते हैं। हमने अपने एक प्रिय स्कूल में आठवें ग्रेड के विद्यार्थियों को दबंग बच्चों के सताने के बारे में एक परिदृश्य पढ़ने को दिया। हमने उनसे यह कल्पना करने को कहा कि यह उनके साथ हो रहा है। स्कूल में नया साल है और चीज़ें काफ़ी अच्छी चल, अच्छी तरह चल रही हैं। अचानक कुछ लोकप्रिय लड़के आपको चिढ़ाने लगते हैं और आपको बुरे बुरे नामों से बुलाने लगते हैं। पहले तो आप नज़रअंदाज कर देते हैं, ऐसी चीज़ें होती हैं, लेकिन यह सिलसिला जारी रहता है। हर दिन वे आपका पीछा करते हैं, आप पर फवती कसते हैं, आपके कपड़ों का माखौल उड़ाते हैं, आपके हुलिये का मजाक उड़ाते हैं। वे आपको बताते हैं कि आप पराजित हैं सबके सामने हर दिन। फिर हमने उनसे इस बारे में लिखने को कहा कि वे क्या सोचेंगे और क्या करेंगे या क्या करना चाहेंगे। सबसे पहले तो निश्चित मानसिकता वाले विद्यार्थियों ने घटना को ज़्यादा व्यक्तिगत रूप से लिया। उन्होंने कहा, मैं सोचूंगा कि मैं कुछ नहीं हूँ और मुझे कोई भी पसंद नहीं करता, या मैं सोचूंगा कि मैं मूर्ख, अजीब और मिसफिट हूँ। फिर वे हिंसक प्रतिशोध चाहते थे। उन्होंने कहा कि वे गुस्से भरी प्रतिक्रिया करेंगे, उनके चेहरे पर मुक्का जड़ देंगे या वहां से भाग जाएंगे। वे इस कथन से प्रबलता से सहमत थे, मेरा पहला लक्ष्य प्रतिशोध लेना होगा। उनका मूल्यांकन किया गया था और बदले में वे भी मूल्यांकन करना चाहते थे। यही कोलंबिया के गोली चलाने वालों एरिक हैरिस और डाइलैन क्लेबोर्ड ने किया। उन्होंने फैसला किया। कुछ लंबे भयंकर घंटों तक उन्होंने यह फैसला किया कि कौन जिंदा रहेगा और कौन मरेगा। हमारे अध्ययन में विकासवादी मानसिकता वाले विद्यार्थियों ने दबंग विद्यार्थियों के सताने पर यह नहीं सोचा कि वे कुछ नहीं हैं। इसके बजाय उन्होंने तो इसे इन दबंग विद्यार्थियों की मनोवैज्ञानिक समस्या माना। उन्होंने सोचा कि यह दबंग विद्यार्थियों का दबदबा जमाने या आत्मगौरव बढ़ाने का तरीका था।
मैं सोचूँगा कि वह मुझे परेशान कर रहा है। इसका कारण शायद यह है कि उसके घर पर समस्याएँ हैं या स्कूल में उसके ग्रेड में समस्याएँ चल रही हैं या उन्हें जीवन अच्छी तरह जीना चाहिए। मुझे बुरा महसूस कराकर खुद अच्छा महसूस करने की क्या ज़रूरत है? उनकी योजना अक्सर दबंग विद्यार्थियों को शिक्षित करने की रहती थी। मैं सचमुच उनसे बात करूँगा, मैं उनसे प्रश्न पूछूँगा, वे मुझसे इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं या मेरे साथ यह सब क्यों कर रहे हैं, या उस व्यक्ति से इस मुद्दे पर आमने सामने बात करूँगा। मैं यह देखने में उनकी मदद करना चाहूँगा कि वे मज़ेदार नहीं हैं। विकासवादी मानसिकता वाले विद्यार्थी इस बात पर भी प्रबलता से सहमत थे कि मैं उन्हें अंततः क्षमा करना चाहूँगा और मेरा पहला लक्ष्य बेहतर इंसान बनने में उनकी मदद करना होगा। यह संदिग्ध है कि वे कट्टर दबंग लोगों को सुधारने या शिक्षित करने में सफल होंगे। बहरहाल ये निश्चित निश्चित रूप से बहरहाल ये निश्चित रूप से उन पर गोली चलाने से ज़्यादा सृजनात्मक कदम है। एरिक हैरिस और डाइलेन क्लेबोल्ड के सहपाठी ब्रुक्स ब्राउन को तीसरे ग्रेड के बाद से बहुत सताया गया। उसने बहुत यातना झेली, लेकिन उसने प्रतिशोध की कोई कोशिश नहीं की। उसने निश्चित मानसिकता को खारिज कर दिया और लोगों को अपना मूल्यांकन करने का अधिकार नहीं दिया। जैसे मैं फुटबॉल खिलाड़ी हूँ, इसीलिए मैं तुमसे बेहतर हूँ, या मैं बास्केटबॉल खिलाड़ी हूँ, तुम जैसे निठल्ले कंप्यूटर कीड़े मेरी बराबरी के नहीं हैं। इससे भी बढ़कर उसने विकासवादी मानसिकता को सक्रियता से अंगीकार किया। उसके खुद के शब्दों में लोगों में बदलने की क्षमता होती है। शायद एरिक हैरिस में भी, जो ज़्यादा खिन्न था और गोली चलाने की योजना का अगुआ था। कई साल पहले ब्राउन की एरिक हैरिस से बहुत गंभीर टकराव चला था, लेकिन सीनियर स्कूल में ब्राउन ने शांति की पहल की। मैंने उसे बताया कि मैं उस साल बहुत बदल गया हूँ और मुझे उम्मीद थी कि वह अपने बारे में भी ऐसा ही महसूस करता होगा। ब्रुक्स ने आगे कहा कि अगर एरिक नहीं बदलता तो वह हमेशा पीछे हट सकता था। बहरहाल, अगर उसने विकास कर लिया है तो उसे यह साबित करने का मौका क्यों ना दिया जाए। ब्रुक्स ने हार नहीं मानी है। वह अब भी लोगों को बदलना चाहता है। वह संसार को दबंगता की समस्या के बारे में अवगत कराना चाहता है और वह शिकारों तक पहुँचना चाहता है तथा उनकी हिंसक फंतासियों को निष्क्रिय करना चाहता है। इसीलिए उसने बॉलिंग फॉर कोलम्बाइन पर फ़िल्म निर्माता माइकल मूर के लिए काम किया और एक नवाचारी वेबसाइट बनाई जहाँ सताए जाने वाले बच्चे एक दूसरे से संवाद कर सकें और यह सीख सकें कि किसी की जान लेना समाधान नहीं है। यह तो अपने दिमाग का इस्तेमाल करके स्थितियों को बेहतर बनाना है। मेरी ही तरह ब्रुक्स गोली चलाने वालों को ऐसे लोगों के रूप में नहीं देखता जो बाकी हर व्यक्ति से कोसों दूर हों। वह कहता है कि उसका मित्र डाइलैन क्लेबोल्ड अच्छे घर का सामान्य बच्चा था जिसके प्रेमपूर्ण माता पिता थे। वास्तव में वह चेतावनी देता है, हम बस आराम से बैठ सकते हैं और गोली चलाने वालों को निर, नृशंस दरिंदे हम में से पूरी तरह अलग कह सकते हैं। या हम यह स्वीकार कर सकते हैं कि एरिक और डाइलेन जैसे और भी लड़के वहाँ हैं जिन्हें धीरे धीरे उसी मार्ग पर नीचे ले जाया जा रहा है। भले ही शुरुआत में शिकार में निश्चित मानसिकता ना हो, लेकिन लंबे समय तक सताए जाने के बाद यह उनमें आ सकती है। खास तौर पर अगर बाकी लोग चुपचाप खड़े रहें और कुछ ना करें या इसमें शामिल हो जाएँ। शिकार बच्चे कहते हैं कि जब उन पर ताना मारा जाता है या उनका अपमान किया जाता है और कोई भी उनकी रक्षा करने नहीं आता तो वे यह विश्वास करने लगते हैं कि वे इसके हकदार हैं। वे अपना मूल्यांकन करने लगते हैं और यह सोचने लगते हैं कि वे कि वे हीन हैं। दबंग लोग आलोचना करते हैं, शिकार इसे सच मान लेते हैं। कई बार यह आलोचना ज़्यादा गहराई तक घुस जाती है और डिप्रेशन तथा आत्महत्या की ओर ले जा सकती है। कई बार इसका विस्फोट हिंसा में हो जाता है। क्या किया जा सकता है? आमतौर पर अकेले बच्चे दबंग लड़कों को नहीं रोक सकते, खासतौर पर जब दबंग लड़कों के साथ समर्थकों का समूह होता है, लेकिन स्कूल अपनी मानसिकता बदलकर ऐसा कर सकता है। स्कूलों में व्याप्त संस्कृतियाँ अक्सर निश्चित मानसिकता को बढ़ावा देती हैं या कम से कम इसे स्वीकार करती हैं। वे स्वीकार करती हैं कि कुछ लड़के दूसरों से श्रेष्ठ होते हैं और उन्हें दूसरों को चिढ़ाने का हक होता है। वे कुछ बच्चों को मिसफिट भी मानती हैं, जिनकी मदद करने के लिए वे बहुत कम कर सकती हैं। लेकिन कुछ स्कूलों ने दबंगता के क्षेत्र में नाटकीय कमी कर दी है, क्योंकि वे आलोचना के परिवेश से जूझे और इसके बजाय सहयोग तथा स्व सुधार का माहौल बनाया। थेरेपिस्ट, स्कूल परामर्शदाता और परामर्शदाता स्टैन डेविस ने एक दबंगता विरोधी योजना तैयार की है जो कारगर है। नॉर्वे के शोधकर्ता डैन ओल्वियस के काम को आगे बढ़ाते हुए डेविस की योजना दबंग विद्यार्थियों को बदलने में मदद करती है, शिकारों को समर्थन देती है और दर्शकों को पीड़ितों की सहायता करने की शक्ति देती है। कुछ ही सालों में उनके स्कूल में शारीरिक दबंगता तिरानवे प्रतिशत और तानाकसी तिरपन प्रतिशत घट गई। तीसरे ग्रेड की डार्ला मोटी थी, फूहड़ थी और बात बात में रोने वाली थी। वह इतनी आदर्श शिकार थी कि आधी क्लास उसे सताती थी, उसे मारती थी और हर दिन उसे बुरे नामों से बुलाती थी और इसके लिए एक दूसरे की प्रशंसा हासिल करती थी। कुछ साल बाद डेविस की योजना की बदौलत दबंगता का यह सिलसिला रुक गया। डार्ला ने बेहतर सामाजिक योग्यताएँ सीख ली और कुछ मित्र भी बना लिए। फिर डार्ला मिडिल स्कूल गई और एक साल बाद उसने लौटकर बताया कि क्या हुआ। प्रारंभिक स्कूल के उसके साथियों ने उसका साथ दिया। उन्होंने मित्र बनाने में उसकी मदद की और नए समकक्षों से उसकी रक्षा की जब वे उसे परेशान करना चाहते थे। डेविस दबंग बच्चों को बदलने का काम भी करती हैं। वास्तव में माध्यमिक स्कूल में डार्ला का समर्थन करने के लिए जो बच्चे सामने आए थे, उनमें से कुछ वही थे जिन्होंने उसे कभी सताया था। डेविस जो करते हैं वह यह है कि पहले तो सतत अनुशासन लागू करने के बाद, पहले तो सतत अनुशासन लागू करने के बावजूद वे दबंग विद्यार्थियों की व्यक्तिगत आलोचना नहीं करते हैं। गुणों की कोई आलोचना नहीं की जाती है। इसके बजाय वे उन्हें ऐसा महसूस कराते हैं कि उन्हें स्कूल में पसंद किया जाता है और उनका स्वागत किया जाता है। फिर वे सही दिशा में उठाए जाने वाले हर कदम की प्रशंसा करते हैं, लेकिन एक बार फिर वे व्यक्ति की प्रशंसा नहीं करते, वे उसके प्रयास की प्रशंसा करते हैं। मैं देख रहा हूँ कि तुम झगड़ों से बच रहे हो। यह मुझे बताता है कि तुम लोगों के साथ मिलकर चलने पर मेहनत कर रहे हो। आप देख सकते हैं कि डेविस विद्यार्थियों को सीधे विकासवादी मानसिकता की ओर ले जा रहे हैं। वे यह देखने में उनकी मदद कर रहे हैं कि उनके काम बेहतर बनने के प्रयास का हिस्सा है। भले ही दबंग विद्यार्थियों का परिवर्तन का इरादा ना हो, लेकिन अब वे ऐसा करने की कोशिश कर सकते हैं।
स्टैन डेविस ने प्रशंसा, आलोचना और मानसिकताओं पर हमारे काम को अपनी योजना में शामिल किया है और यह कारगर साबित हुआ है। मुझे उनका यह पत्र मिला। प्रिय डॉक्टर ड्वेक, आपके शोध ने विद्यार्थियों के साथ मेरे काम करने के तरीके में भारी बदलाव किया है। मैं बच्चों को फीडबैक देने के लिए अपनी भाषा के भिन्न इस्तेमाल के सकारात्मक परिणाम देख रहा हूँ। अगले साल हमारा पूरा स्कूल विकास फीडबैक पर आधारित विद्यार्थी प्रोत्साहन पहल शुरू कर रहा है। आपका स्टैन डेविस। मशहूर बॉल मनोवैज्ञानिक हैम गिनाट भी दिखाते हैं कि शिक्षक दबंग विद्यार्थियों को आलोचना से दूर और सुधार व करुणा की ओर कैसे ले जा सकते हैं। यहाँ अपनी क्लास के आठ वर्षीय दबंग बच्चे को एक शिक्षिका का लिखा पत्र देखें। गौर करें कि वे यह नहीं कहती हैं कि वह बुरा है, बल्कि वे उसके नेतृत्व का जिक्र करके, बड़े शब्दों का इस्तेमाल करके और उसकी सलाह मांगकर उसके प्रति सम्मान दर्शाती हैं। प्रिय जे, एंडी की माँ ने मुझे बताया कि इस साल उनका बेटा बहुत परेशान रहा। बुरे नामों से बुलाने और सबसे दूर हो जाने की वजह से वह दुखी और एकाकी महसूस करने लगा। मैं स्थिति के बारे में चिंतित हूँ, चूँकि आपके पास अपनी क्लास में लीडर का अनुभव है, इसीलिए आप ही वह सबसे उपयुक्त व्यक्ति हैं जिससे मैं सलाह मांग सकती हूँ। मैं परेशान लोगों के प्रति सहानुभूति रखने के आपके गुण को महत्व देती हूँ। कृपया मुझे सुझाव दें कि हम एंडी की मदद कैसे कर सकते हैं। आपकी शिक्षिका। दबंगता पर न्यूयॉर्क टाइम्स में प्रकाशित एक लेख में एरिक हैरिस और डाइलेन क्लेबोल्ड को दो मिसफिट किशोर कहा गया था। यह सच है, वे फिट नहीं होते थे, लेकिन आप कभी नहीं सुनेंगे कि दबंग बच्चे मिसफिट थे, क्योंकि वे नहीं थे। वे पूरी तरह से फिट होते थे। वास्तव में वही स्कूल की संस्कृति को परिभाषित करते थे और उसे नियंत्रित करते थे। कुछ लोगों को दूसरों के साथ क्रूरता करने का हक होता है, यह धारणा स्वस्थ नहीं है। स्टैन डेविस संकेत करते हैं कि समाज के रूप में हमने इस विचार को अस्वीकृत कर दिया है कि लोग अश्वेतों के साथ क्रूरता करने और महिलाओं को परेशान करने के हकदार हैं। फिर हम इस विचार को क्यों स्वीकार करते हैं कि लोग हमारे बच्चों को यातना देने के हकदार हैं? ऐसा करके हम दबंग विद्यार्थियों का भी अपमान करते हैं। हम उन्हें बताते हैं कि हमारे हिसाब से उनमें इससे ज़्यादा क्षमता नहीं है और हम ज़्यादा बनने में उनकी मदद करने का अवसर चूक जाते हैं।
अपनी मानसिकता का विकास करें। पहला, किसी अस्वीकृति के बाद क्या आप यह महसूस करते हैं कि आपका मूल्यांकन हुआ है? आप कटु और प्रतिशोध से भरे हैं या फिर आप आहत महसूस करते हैं, लेकिन क्षमा करने, सीखने और आगे बढ़ने की उम्मीद करते हैं? उस सबसे बुरी अस्वीकृति के बारे में सोचें जो आपको कभी मिली हो। सारी भावनाओं को याद करें और देखें कि क्या आप इसे विकासवादी मानसिकता से देख सकते हैं। आपने इससे क्या सीखा? क्या इसने आपको इस बारे में कुछ सिखाया कि आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते? क्या इसने आपको कुछ सकारात्मक चीज़ें सिखाई जो बाद के संबंधों में उपयोगी साबित हुई? क्या आप उस व्यक्ति को क्षमा कर सकते हैं और उसके सुखद भविष्य की कामना कर सकते हैं? क्या आप कटुता को छोड़ सकते हैं? दूसरा, अपने आदर्श प्रेम संबंध की तस्वीर देखें। क्या इसमें आदर्श सामंजस्य शामिल है? कोई मतभेद नहीं, कोई समझौते नहीं, कोई कड़ी मेहनत नहीं। कृपया दोबारा सोचें, हर संबंध में समस्याएँ उठती हैं, उन्हें विकासवादी मानसिकता से देखने की कोशिश करें। ज़्यादा समस्याएँ समस्याएँ ज़्यादा समझ और अंतरंगता हासिल करने का साधन हो सकती हैं। अपने साझेदार को अपनी भिन्नता व्यक्त करने की अनुमति दें। गौर से सुनें और धैर्यपूर्ण तथा परवाह भरे अंदाज में उन पर बातचीत करें। इससे उत्पन्न होने वाली निकटता से आपको हैरानी हो सकती है। तीसरा है, क्या आप भी मेरी ही तरह दोष देते हैं किसी संबंध के लिए? यह अच्छा नहीं है कि आप हर चीज़ का दोष अपने साझेदार पर थोप दें। इसके बजाय अपना खुद का मॉरिस बनाएँ और उसे दोष दें। इससे भी बेहतर यह रहेगा कि दोष देने की आवश्यकता छोड़ने की दिशा में काम करें। गलती और दोष के बारे में सारे समय सोचने से आगे बढ़ें। सोचें कि मैं भी ऐसा ही कर रही हूँ। चौथा है, क्या आप संकोची हैं? तो आपको सचमुच विकासवादी मानसिकता की ज़रूरत है। हालाँकि इससे आपके संकोच का इलाज तो नहीं होगा, लेकिन यह आपके सामाजिक व्यवहार पर संकोच के दुष्प्रभाव को दूर रखेगी। अगली बार जब आप किसी सामाजिक स्थिति में जा रहे हों तो इन चीज़ों के बारे में सोचें। आप अपनी सामाजिक योग्यताओं को बेहतर बना सकते हैं और सामाजिक व्यवहार का उद्देश्य आलोचना नहीं, बल्कि सीखना व आनंद लेना है। इसका अभ्यास करते रहें। ओके दोस्तों, इसी के साथ अध्याय छठा समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे इस पुस्तक के सातवें अध्याय या फिर किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। ध्यान रखें अपना और अपनों का। और यदि आपने चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें, लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों में, रिश्तेदारों में, प्रियजनों में, मित्रों में, और कमेंट ज़रूर करें जो भी आपका दिल चाहता है। धन्यवाद।